नमस्कार, hello students, myself Lalit Soni, team botany CLC Sikar. आज बच्चों हम लोग सॉल्यूशन करेंगे DCM नंबर 9 का, और DCM नंबर 9 के अंदर हम लोगों ने कंसीडर किया है प्लांट डाइवर्सिटी फर्स्ट को, जिसके अंदर एनसीईआरटी का जो फर्स्ट चैप्टर है, जिसके अंदर हम लोग द लिविंग वर्ल्ड की बात करेंगे। इसके अंदर हमने जो एट्रीब्यूट्स है लिविंग ऑर्गेनिजम्स के, वहां से लेकर क्लासिफिकेशन करते हुए जो टेक्सोनॉमिकल एड्स है उसे पूरा कवर करेंगे। सेकंड चैप्टर जो एनसीईआरटी का है बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, उसमें क्लासिफिकेशन देखेंगे, मोनेरा देखेंगे, प्रोटिस्टा देखेंगे और जो फंजाई है, इसके अलावा जो वायरस, विरोइड, प्रियोन, ठीक है, इनके बारे में हम बच्चों यहां पे डिस्कस करेंगे। तो करते हैं solution. Which disease is not caused by bacteria? कौन सा रोग जीवाणु द्वारा नहीं होता? तो कोलेरा बैक्टीरिया से होता है, टिटनस बैक्टीरिया से होता है, कॉमन कोल्ड जो है ये आप कह सकते हैं वायरस, राइनो वायरस से होता है, सिट्रस कैंकर ये अपन कह सकते हैं बैक्टीरिया से होता है। तो यहाँ पे जो डिजीज बैक्टीरिया से नहीं होती वो बच्चों यहाँ पे कौन सी हो गई? थर्ड ऑप्शन यहाँ पे हो गया सामान्य जुकाम, कॉमन कोल्ड। बिल्कुल देखो बच्चों एनसीईआरटी की जो लाइन है वहीं से क्वेश्चन मैंने फ्रेम किया है, ठीक है। मेरी पूरी कोशिश है इसके अंदर कि ये दो चैप्टर जो है वो पूरी तरीके से आपको कवर करा दे, ठीक है। एनसीईआरटी बेस्ड पेपर अपन ने यहां पर लिया है। देखिए next question number second, herbarium is, herbarium है place where plant store in living state. नहीं बच्चों, हर्बेरियम में कभी लिविंग प्लांट नहीं आता, बल्कि डेड प्लांट होता है जिसको हम सुखाकर, जिसको हम ड्राई करके हर्बेरियम शीट के अंदर लगाते हैं। एनिमल स्पेसिमेन नो बच्चों, हर्बेरियम में कभी एनिमल स्पेसिमेन नहीं होते, बल्कि प्लांट स्पेसिमेन होते हैं। Store house of dry plant specimen बिल्कुल करेक्ट है। Random arrangement of herbarium sheet of living plant नहीं बच्चों, यहां पर जो लिविंग प्लांट है, जो जीवित पादप है, उनको हम लोग हर्बेरियम के अंदर नहीं रखते, बल्कि रखते किसको है, जो ड्राई प्लांट है, जो डेड प्लांट है, ठीक है, हम उसको यहाँ पे स्टोर करते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर कौन सा हो गया, थर्ड ऑप्शन हो गया। ओके, इसके बाद में आगे देखते हैं। Next question number 3, saprophytic fungi, मृतजीवी कवक है, मतलब कौन सा फंजाई सेप्रोफाइटिक है? तो absorb food from living plants and animals. बच्चों सेप्रोफाइटिक का मतलब ये होता है कि जो अपना न्यूट्रिशन मृत पदार्थों से ले, डेड सबस्टांस जो है, डेड ऑर्गेनिक सबस्टांस, वहां से अपना जो न्यूट्रिशन ले उसको हम लोग कहते हैं सेप्रोफाइटिक। तो यहां पे लिविंग आ गया तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया। Take food from symbiotically related organism, सहजीवी रूप से संबंधित जीव से भोजन लेते नहीं बच्चों, ये यहां पर सेप्रोफाइटिक नहीं होगा, क्योंकि सेप्रोफाइटिक के अंदर नॉन लिविंग ऑर्गेनिक सबस्टांस आता है, अजैविक कार्बनिक पदार्थ आता है, न कि जैविक आता है। Absorb soluble organic matter from non living substrate, बिल्कुल सही है। अजीवित सबस्ट्रेट से घुलनशील कार्बनिक पदार्थ अवशोषित करते हैं। आर केमिकली सिंथेसाइज्ड, नो, ये बच्चों यहां पर आप कह सकते हैं फूड को सिंथेसाइज तो करते नहीं है, भोजन को ये संश्लेषित तो करते नहीं है, बल्कि भोजन तो लेते हैं दूसरों से, और लेते किससे हैं? डेड सबस्टांस से, मृत पदार्थ से बच्चों क्या करते हैं? भोजन को लेते हैं। ठीक है प्यारे बच्चों, आगे देखो next number four, in the five kingdom classification, in the five kingdom classification of Whittaker there is no mention of some organisms like. Whittaker के द्वारा दिए गए पांच जगत वर्गीकरण में कुछ जीवों का उल्लेख नहीं है। जैसे बच्चों विटेकर का जो क्लासिफिकेशन है वो क्लासिफिकेशन उन पर अप्लीकेबल नहीं है जो कोशिका से ही नहीं बनते, मतलब जो नॉन सेलुलर है, जिसमें कोशिका नहीं होती। और कोशिका किसमें नहीं होती? वायरस में नहीं होती, विरोइड में नहीं होती, प्रियोन में नहीं होती। तो यहां पे लिखा है बैक्टीरिया एंड प्रोटिस्टा, ये तो बच्चों क्लासिफिकेशन में है, विरोइड क्लासिफिकेशन में नहीं है, वायरस क्लासिफिकेशन में नहीं है, डायनोफ्लैजिलेट है, युगलिना है। ठीक है, तो बच्चों यहाँ पे नन ऑफ this तो होगा नहीं, तो यहाँ पे आंसर कौन सा हो गया? सेकंड ऑप्शन है। सेकंड ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर है। वायरस को और विरोइड को क्लासिफिकेशन में इंक्लूड नहीं किया गया क्योंकि वो अकोशिकीय है, वो नॉन सेलुलर है, वो बच्चों सेल से नहीं बनते। ठीक है, आगे देखते हैं। Number five, mycoplasma is not affected by penicillium due to. Mycoplasma penicillin से प्रभावित नहीं है। क्यों नहीं होता? क्योंकि बच्चों पेनिसिलिन जो है वो ऐसी एंटीबायोटिक है जो सेल वॉल को डिस्ट्रॉय करती है, जो सेल वॉल को नष्ट करती है, लेकिन माइकोप्लाज्मा जो है उसमें सेल वॉल नहीं पाई जाती। तो पेनिसिलिन का जो टारगेट है सेल वॉल, वो ही वहां पर नहीं है। इसका मतलब माइकोप्लाज्मा पेनिसिलिन से इन्फ्लुएंस नहीं होता। तो प्लियोमॉर्फिक नेचर नहीं है, ये बिल्कुल गलत है। लैक ऑफ सेल वॉल, बिल्कुल अपन यहां पर कह सकते हैं कि इसमें सेल वॉल ही नहीं है, और बच्चों पेनिसिलिन का तो अटैक ही किस पर होता है? सेल वॉल पर। तो सेल वॉल पर नहीं होने से, सेल वॉल नहीं होने से जो पेनिसिलिन है वो माइकोप्लाज्मा का बाल भी बांका नहीं कर सकती। प्रेजेंस ऑफ लीनियर एसएसडीएनए, इससे का कोई मतलब नहीं है। तो बच्चों याद रखना पेनिसिलिन जो है वो हमेशा डिस्ट्रॉय किसे करती है? सेल वॉल को, और सेल वॉल माइकोप्लाज्मा के अंदर है ही नहीं, तो पेनिसिलिन का माइकोप्लाज्मा के ऊपर कोई असर नहीं पड़ेगा। Next question number six, archaebacteria are special since they live in some of the most harsh habitat such as thermoacidophile can live in, can live in. ये बच्चों अपने सामने क्या है, कंडीशन है। देखें तो अब यहां पर आपको आर्की बैक्टीरिया दे दिया। इस क्वेश्चन में बच्चों कहीं आप प्लीज सिली मिस्टेक मत करना, क्योंकि यहां पे ध्यान रखना आपको यहां पर थर्मो एसिडोफिल जो है इसके बारे में पूछा है। कुछ बच्चे क्या सोचेंगे कि सर आर्की बैक्टीरिया दे दिया, इसका मतलब सर ने सारी आर्की बैक्टीरिया की बात की है। नहीं बच्चों, सारी आर्की बैक्टीरिया की बात अपने नहीं की है, हमने बात की है किसके बारे में, थर्मो एसिडोफिल्स के बारे में। तो थर्मो एसिडोफिल कहां पर होते हैं, अपन कह सकते हैं बच्चों कहां पर होते हैं, ये जो अत्यधिक गर्म क्षेत्र होता है, जो बच्चों हॉट स्प्रिंग है, जो हाईली हॉट एरिया होता है, वहां पर ये होते हैं। तो एक्सट्रीम साल्टी एरिया नहीं, यहां तो बच्चों हेलोफिल होता है। हॉट स्प्रिंग बिल्कुल यहाँ पे थर्मो एसिडोफिल है। मार्शी एरिया यहाँ मेथनोजन है। तो बच्चों इसका करेक्ट आंसर क्या हो गया, सेकंड ऑप्शन हो गया कि भाई जो आर्की बैक्टीरिया है जैसे थर्मो एसिडोफिल वो कहाँ पाए जाते हैं, आद्य जीवाणु विशिष्ट है क्योंकि वे कुछ चरम कठोर आवासों में रहते हैं जैसे थर्मो एसिडोफिल रह सकते हैं। तो बच्चों थर्मो एसिडोफिल कहाँ रहते हैं, गर्म झरनों के अंदर रहते हैं। तो यहाँ पे बच्चों आंसर कौन सा हो गया, सेकंड हो गया। ओके, कोई बात नहीं बच्चों, आप कॉन्सेप्ट को समझे, ठीक है। मेरा एक ही टारगेट है इस पेपर के थ्रू आपका जो बच्चों टॉपिक है उसको और इंप्रूव किया जा सके। Next question number seven, organisms having soap box like structure आप साबुनदानी जैसी संरचना युक्त जीव है। तो बच्चों अपने को पता है कि जो क्राइसोफाइट होते हैं जिसमें डाइएटम आते हैं, जिसमें डेस्मिड आते हैं, उसमें जो सेल वॉल होती है, ये बच्चों सेल वॉल कैसी होती है, साबुनदानी के समान होती है। इसमें सेल वॉल कैसी होती है, अपन कह सकते हैं इसमें सेल वॉल साबुनदानी के समान है। देखो बच्चों यहाँ पर ये इसका अपर पार्ट, इसको बोलते हैं एपिथिका, ये लोअर पार्ट इसको बोलते हैं हाइपोथिका, ठीक है। तो साबुनदानी के समान जो सेल वॉल है वो बच्चों क्राइसोफाइट में है। और क्राइसोफाइट का एग्जाम्पल क्या है, क्राइसोफाइट का एग्जाम्पल है डाइएटम और डेस्मिड। तो देखो बच्चों यहाँ पे अपने सामने डाइएटम है। आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, सेकंड ऑप्शन हो गया, ठीक है बच्चा जी। आगे चलते हैं, question number eight, taxonomic keys are generally and are based on characters. वर्गीकी कुंजी सामान्यतः है तथा लक्षणों पर आधारित है। थोड़ा सा बच्चों मैं आपको ध्यान चाहूंगा इसके अंदर जो टैक्सोनॉमिक की हुआ करती है उसके अंदर क्या होते हैं, दो स्टेटमेंट होते हैं, है ना। टैक्सोनॉमिकल की में स्टेटमेंट कितने होते हैं, दो, और ये दोनों स्टेटमेंट जो है वो एनालिसिस वाले होते हैं, विश्लेषणकारी होते हैं, एनालिटिक होते हैं। जैसे मान लो उसमें एक स्टेटमेंट लिखा हुआ है कि भाई इस प्लांट के अंदर जो वेनेशन है वो रेटिकुलेटेड है। दूसरा स्टेटमेंट है इस प्लांट में जो वेनेशन है वो पैरेलल है। तो देखो आप इसका एनालिसिस कर सकते हो कि बिल्कुल इसका जो वेनेशन है वो रेटिकुलेटेड है या फिर पैरेलल है। तो आपस में आप कह सकते हो वो कॉन्ट्रोवर्शियल भी हो गए, I mean to से ये बच्चों आपस में कॉन्ट्रास्टिंग भी हो गए, आपस में अपोजिट स्टेटमेंट हो गए, और आप इसका एनालिसिस कर सकते हो।
प्लांट के साथ देख करके क्या कर सकते हो, इसका एनालिसिस कर सकते हो। ये अपने सामने कंडीशन है। तो हम क्या कहेंगे कि जो दोनों स्टेटमेंट है वो बच्चों कैसे होते हैं, ये होते हैं एनालिटिक और कॉन्ट्रास्टिंग, मतलब विश्लेषणात्मक है और एक दूसरे के अपोजिट है, एक दूसरे के विपर्यासी है। तो बच्चों यहाँ पे आंसर कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन हो गया। ये बच्चों यहाँ पर की से संबंधित क्वेश्चन था जो काफी इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्वेश्चन बन जाता है। Next question number 9, organism which is responsible for fish poisoning is associated with, जीव जो मछली विषाक्तता के लिए उत्तरदायी है, संबंधित है। बच्चों आपको पता है एनसीईआरटी में दे रखा है, जो डायनोफ्लैजिलेट है, जैसे गोनियोलेक्स वगैरह जो होते हैं, ये बच्चों डायनोफ्लैजिलेट क्या करते हैं, इनसे काफी ज्यादा टॉक्सिक सबस्टांस बाहर निकलता है, जिससे जो मछलियां वगैरह है वो मर जाती है। इसे हम लोग बोलते हैं रेड टाइड। ये देखो बच्चों यहाँ पर आंसर क्या हो गया, रेड टाइड। स्मट का होना, रस्ट का होना, रेड रोट का होना, ये तो बच्चों फंजाई से रिलेटेड हो गया, और अपने को यहाँ पर प्रोटिस्टा से रिलेटेड चाहिए, तो कौन सा हो गया आंसर इसका, रेड टाइड हो गया। ठीक है बच्चा जी, आगे चलते हैं। Next question number 10, body organisation in kingdom Plantae is, जगत प्लांटी में बॉडी ऑर्गेनाइजेशन कौन सा होता है? तो देखो बच्चों एनिमल जो होता है उसमें तो सिस्टम तक होता है, लेकिन प्लांट में सिस्टम नहीं होता। प्लांट में कहाँ डाइजेस्टिव सिस्टम होता है, प्लांट में कहाँ नर्वस सिस्टम होता है, प्लांट में सिर्फ ऑर्गन लेवल तक ही होता है। रूट, स्टेम, लीफ, फ्लावर, इन सब का होना, ये सब बच्चों क्या है, ये सब उस प्लांट के ऑर्गन ही तो है। तो प्लांट जो है उसके अंदर हम कह सकते हैं कि जो ऑर्गेनाइजेशन है वो टिश्यू या मैं कहूं ऑर्गन तक का होता है, उसमें आप कह सकते हैं सिस्टम लेवल का बच्चों नहीं होता। और यहाँ पर जो है वो बिल्कुल ऑर्गन लेवल तक का होता है, सिर्फ टिश्यू लेवल तक नहीं होता, सिर्फ सेलुलर लेवल तक नहीं होता, बल्कि ऑर्गन लेवल तक होता है। क्या प्लांट में ऑर्गेनाइजेशन। ये बच्चों एनसीईआरटी में जो टेबल दे रखी है वहां से क्वेश्चन हमने बनाया है। आगे देखिए next question number 11, which statements are correct, कौन से कथन सत्य है? The word systematics is derived from Greek word systema. NCERT की बच्चों लैंग्वेज है, एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है। सिस्टमेटिक शब्द ग्रीक शब्द सिस्टेमा से उत्पन्न हुआ है। नहीं बच्चों यहाँ पे ग्रीक नहीं आएगा, यहाँ पे बल्कि क्या आएगा, लैटिन आएगा। एनसीईआरटी की लाइन है कि जो सिस्टमेटा सिस्टमेटिक शब्द है वो बच्चों सिस्टेमा से आया है, जो कि एक लैटिन भाषा का शब्द है। Museum often have collection of skeleton of animal too. बिल्कुल अपन यहाँ पर कह सकते हैं कि जो म्यूजियम है उसके अंदर जंतुओं के कंकाल भी रखे जाते हैं। देखो बच्चों देखा होगा आपने, ये भी एनसीईआरटी के अंदर म्यूजियम में नीचे की तरफ लिखा हुआ है, ठीक है। House fly belongs to order Diptera, बिल्कुल जो घरेलू मक्खी है उसका बच्चों ऑर्डर कौन सा है, डिप्टेरा है। Plants family like Convolvulaceae, Solanaceae are included in the order Pteridales. नहीं बच्चों यहाँ पेरिटेल्स नहीं आएगा, बल्कि यहाँ पे क्या आएगा, पोलीमोनियल्स वगैरह जो है वो आप यहाँ पे कंसीडर कर सकते हैं। तो यहाँ पे सही स्टेटमेंट कौन सा है ये अपने से पूछा गया है। तो बच्चों यहाँ पे स्टेटमेंट सही कौन से है, दो ही है, एक तो बी एंड सी। तो बच्चों यहाँ पे करेक्ट आंसर कौन सा हो गया, थर्ड ऑप्शन हो गया। थोड़ा सा बच्चों आप ध्यान दें, एनसीईआरटी में जो टेबल दे रखी है जहां पे चार पांच एग्जाम्पल दे रखे हैं, ठीक है, आप उसको भी थोड़ा सा ध्यान से देखें, वहां से भी एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं जो कि हमने यहां पर भी दिए हैं, एनसीईआरटी की टेबल से बच्चों क्वेश्चन दिए हैं। Next question number 12, pigment containing membrane extension in some blue green algae are, कुछ नील हरित शैवालों में वर्णक युक्त झिल्ली का प्रसार है। ये देखो बच्चों अच्छा क्वेश्चन है, ये भी एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। एनसीईआरटी के अंदर ये लाइन जो है वो ब्लू ग्रीन एल्गी की है, मोनेरा की है, लेकिन इसके बारे में डिस्कस किया गया है सेल बायोलॉजी वाले चैप्टर के अंदर। तो इतना मैं आपसे उम्मीद कर सकता हूं कि एनसीईआरटी जो है उसमें एक भी लाइन ऐसी नहीं होनी चाहिए जो आपको नहीं आए, चाहे बच्चों डायग्राम ही क्यों ना हो, चाहे टेबल ही क्यों ना हो, चाहे समरी ही क्यों ना हो। तो अपन कह सकते हैं जैसे मान लो ब्लू ग्रीन एल्गी है, उसके अंदर क्या होता है, जो बच्चों सेल मेम्ब्रेन होती है, याद रखना उस सेल मेम्ब्रेन के अंदर आप कह सकते हैं ऐसे एक्सटेंशन क्रिएट होता है, और ये जो आप सेल मेम्ब्रेन का एक्सटेंशन देख रहे हो, इस एक्सटेंशन का नाम क्या होता है, क्रोमेटोफोर, ठीक है। और इस क्रोमेटोफोर के अंदर फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होते हैं, ताकि बैक्टीरिया, ताकि जो साइनोबैक्टीरिया है वो क्या कर सके, फोटोसिंथेसिस कर सके। तो आप यहाँ पे कह सकते हैं आंसर कौन सा हो गया, क्रोमेटोफोर हो गया। न्यूमेटोफोर जो है वो बच्चों यहां पर आप कह सकते हैं अलग चीज है, ये तो आप कह सकते हैं कि जो रेस्पिरेटरी रूट है उससे रिलेटेड हो गया। हेट्रोसिस्ट जो है ये बच्चों नाइट्रोजन के फिक्सेशन के लिए है, और जो क्लोरोप्लास्ट है वो तो बच्चों अपन कह सकते हैं ब्लू ग्रीन एल्गी के अंदर होता ही नहीं है, क्योंकि जो क्लोरोप्लास्ट है वो यूकैरियोटिक में होता है और जो ब्लू ग्रीन एल्गी है वो एक प्रोकैरियोटिक हो गया। Next question number 13, which of the following is not a correct statement, कौन सा सही नहीं है? Key is a taxonomic aid for identification of specimen, बिल्कुल जो बच्चों की है अपन कह सकते हैं ये आइडेंटिफिकेशन के लिए यूज में आती है। Botanical garden have collection of living plants, बिल्कुल अपन कह सकते हैं बच्चों बॉटनिकल गार्डन के अंदर क्या होता है, जो कलेक्शन होता है वो किसका होता है, लिविंग प्लांट्स का कलेक्शन होता है। Herbarium house have dried, press and preserved animal specimen, no बच्चों हर्बेरियम शीट जो है उसमें एनिमल स्पेसिमेन नहीं होते, बल्कि उसमें क्या होते हैं, प्लांट स्पेसिमेन होते हैं। Living animals are conserved in zoo, बिल्कुल जो जू होता है बच्चों उसके अंदर हम जीवित जंतुओं को संरक्षित करते हैं, उनको कंजर्व करते हैं। तो यहाँ पे पूछा है आपको नोट करेक्ट, तो यहाँ पे आंसर कौन सा हो गया, थर्ड ऑप्शन हो गया। ठीक है बच्चा जी, आगे चलते हैं। Question number 14, which of the following statement is wrong for viroid, viroid के लिए कौन सा कथन असत्य है? They are smaller than virus, बिल्कुल बच्चों वायरस से स्मॉल ही होते हैं, क्योंकि वायरस जो है उसमें तो क्या होता है, डीएनए या आरएनए होता है, और चारों तरफ क्या होती है, प्रोटीन की कोट होती है, प्रोटीन की लेयर होती है, यहाँ प्रोटीन की लेयर है ही नहीं, तो सिर्फ और सिर्फ क्या होता है, आरएनए, वो भी लो मॉलिक्यूलर वेट का होता है। तो अपन कह सकते हैं ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है।
They cause infection, बिल्कुल विरोइड से क्या होता है, इन्फेक्शन होते हैं। They lack a protein coat, बिल्कुल अपन कह सकते हैं इसमें प्रोटीन कोट जो है वो क्या होता है, absent. They cause mad cow disease, नहीं बच्चों एनसीईआरटी में दे रखा है, ये डिजीज जो है वो विरोइड से नहीं होती बल्कि किससे होती है, प्रियोन से होती है। तो बच्चों 14 नंबर क्वेश्चन में आंसर अपने सामने कौन सा आ गया, फोर्थ आंसर आ गया। ठीक है, 15 नंबर क्वेश्चन की बात करें, how many are related with cyanobacteria, कितने जो है वो साइनोबैक्टीरिया से संबंधित है। हेटेरोसिस्ट, बिल्कुल जो साइनोबैक्टीरिया है जैसे नोस्टोक एनाबिना, सारे साइनोबैक्टीरिया में तो नहीं है लेकिन साइनोबैक्टीरिया में आप कह सकते हैं हेटेरोसिस्ट होती है। क्रोमेटोफोर ये भी साइनोबैक्टीरिया में है, ये नाइट्रोजन का फिक्सेशन करेगा, ये बच्चों फोटोसिंथेसिस करेगा। डीनाइट्रिफिकेशन बैक्टीरिया करता है, साइनोबैक्टीरिया नहीं करता। फ्लैजिला का होना ये कभी साइनोबैक्टीरिया में नहीं हो सकता। क्लोरोफिल ए का होना, बिल्कुल क्लोरोफिल जो ए है अपन कह सकते हैं वो फोटोसिंथेसिस करता है। इसके अलावा बच्चों गैस वैक्यूल का होना, साइनोबैक्टीरिया, पर्पल बैक्टीरिया बच्चों दे रखा है एनसीईआरटी के अंदर, इनमें क्या होती है, इनमें गैस वैक्यूल होती है और गैस वैक्यूल से क्या होता है, साइनोबैक्टीरिया ऊपर की तरफ रहता है और लाइट को क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है। तो बच्चों यहाँ पे रिलेटेड कितने हो गए साइनोबैक्टीरिया से, 1 2 3 4। आंसर यहाँ पे कौन सा ऑप्शन हो गया, थर्ड ऑप्शन हो गया। ठीक है, ये बच्चों अपने सामने क्या है, इस तरीके से कंडीशन है। 15 नंबर क्वेश्चन में आंसर कौन सा है, third option. Next question number 16 से बात करें, Which statement is false about viruses, कौन सा कथन वायरस के लिए क्या है, असत्य है। They are obligatory parasite, बिल्कुल बच्चों वायरस को सर्वाइव करने के लिए 100% पैरासाइट होना ही पड़ेगा। They can multiply only when they are inside of living cell, बिल्कुल अगर वायरस जो है वो लिविंग सेल के अंदर है तभी बच्चों वो क्या कर सकता है, मल्टीप्लाई कर सकता है, तभी वो एक्टिव होगा, तभी वो सर्वाइव कर पाएगा। They can they can not pass bacterial proof filter, ये बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर से नहीं गुजर सकते। ये बच्चों रॉन्ग रॉन्ग स्टेटमेंट है। वायरस की जो साइज है वो बैक्टीरिया से काफी छोटी होती है, तो बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर से बैक्टीरिया नहीं जा सकता, पर उससे छोटा वायरस होता है वो उसमें से पास हो सकता है। तो बच्चों यहाँ पे अपन कह सकते हैं ये थर्ड आंसर इसका हो गया, ये यहाँ पे फुल स्टेटमेंट है। They have DNA और आरएनए, बिल्कुल दोनों साथ नहीं हो सकते, दोनों में से कोई एक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17 की बात करें प्यारे बच्चों, match list first with list second. Dicot, ये बच्चों डाइकोट यहाँ पे क्या होती है, क्लास होती है। ऑर्थोपोडा की बात अपनी यहाँ पे करें, ऑर्थोपोडा क्या है, एक फाइलम है। डिप्टेरा की बात करें, ये बच्चों यहाँ पर क्या है, एक ऑर्डर है। और एनाकार्डिएसी, एसी आ गया, ये बच्चों क्या है, फैमिली। तो ए में अपन कह सकते हैं क्या आ गया, दो आ गया, बी में क्या आ गया, एक आ गया, सी में चार, सी में चार और डी के अंदर तीन, डी के अंदर तीन। तो बच्चों करेक्ट आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, सेकंड ऑप्शन हो गया। किसके अंदर, क्वेश्चन नंबर 17 के अंदर। समझे, ये अपने सामने कंडीशन है। क्वेश्चन नंबर 18 की बात करें, Which one of the following is wrongly matched, कौन सा सुमेलित नहीं है? Herbarium, taxonomical aid as quick referral system. बिल्कुल ये बच्चों बहुत अच्छी लाइन है एनसीईआरटी की कि सबसे जल्दी अगर आपको आइडेंटिफिकेशन के लिए कोई हेल्प चाहिए होती है, टैक्सोनॉमिकल एड चाहिए होता है, तो वो कौन है? वो हर्बेरियम होता है। Zoological park, breeding of rare fauna, बिल्कुल जो बच्चों फोना है जो धीरे धीरे एक्सटिंक्ट हो रहे हैं, हम उनको कंजर्व करते हैं, उनकी देखभाल करते हैं जू के अंदर। टैक्सोनॉमिक की बच्चों बिल्कुल की के अंदर क्या होते हैं, दो स्टेटमेंट होते हैं और दोनों स्टेटमेंट क्या होते हैं एक दूसरे के क्या होते हैं बच्चों, कॉन्ट्रास्ट होते हैं, जिन्हें आप लोग क्या बोलते हो, हर स्टेटमेंट लीड कहलाता है और दो लीड से मिलकर क्या बनता है, एक कपलेट बनता है। Botanical garden, in situ conservation of plant, no. Botanical garden जो है उसका बच्चों कभी भी इन सिटू कंजर्वेशन नहीं होता, बल्कि एक्स सिटू कंजर्वेशन होता है। मतलब आप बॉटनिकल गार्डन के अंदर अलग अलग जगहों से प्लांट्स लेके आते हो तो ये एक्स सिटू हो गया। अब ये बच्चों देखो एनसीईआरटी के अंदर ही है, ठीक है। अब एनसीईआरटी को आपको तोड़ मरोड़ना मरोड़ना पड़ेगा, तब जाके आपको पेपर पर अप्रोच कर पाओगे। आगे देखते हैं question number 18। The statement nothing lives forever yet life continuous illustrate the role of. कोई भी हमेशा जीवित नहीं रहता, फिर भी जीवन सतत है, यह तथ्य किसके महत्व को प्रदर्शित करता है? बच्चों यहाँ पे आप कह सकते हैं एम्ब्रियोजेनेसिस, मॉर्फोजेनेसिस, रेप्लिकेशन, रिप्रोडक्शन। जनन के माध्यम से क्या होता है, जनन के माध्यम से जीव अपनी संतति जो है वो छोड़ जाता है, फिर वह संतति फिर जनन करती है और फिर प्रोजेनी बनाती है। तो बच्चों कोई भी जो जीव है वो आप कह सकते हैं कि जीव जो होता है वो हमेशा जीवित नहीं रहता। जीव जीवित नहीं है लेकिन फिर भी जीवन है, क्योंकि वह जनन करता है और अपनी संतान छोड़ जाता है। आंसर यहाँ पे हो गया fourth. Next question number 20, which one of the following statement is not true? कौन सा कथन असत्य है? Biodiversity referred to the number and type of organism on earth. बिल्कुल एनसीईआरटी की बच्चों लाइन है कि जो बायोडायवर्सिटी होती है वो अर्थ के ऊपर, वो पृथ्वी के ऊपर विभिन्न प्रकार के जीवों का, डिफरेंट टाइप ऑफ ऑर्गेनिजम्स का डिफरेंट डिफरेंट नंबर में होना है, भिन्न भिन्न संख्या में होना है। Total number of species on the earth range between 1.7 to 1.8 million, no. ये बच्चों यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ स्पीसीज नहीं है, बल्कि टोटल डिस्कवर्ड स्पीसीज है। कुल जातियों की संख्या नहीं है, कुल खोजी गई जातियों की संख्या है। तो यहाँ पे रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। Cellular organisation is the defining character of living. बिल्कुल बच्चों जीव किससे बनते हैं, कोशिकाओं से बनते हैं, और ये क्या है, सजीवों का एक डिफाइनिंग कैरेक्टर है, लिविंग ऑर्गेनिज्म का एक विभेदात्मक लक्षण है। नन ऑफ this. तो बच्चों यहाँ पे रॉन्ग पूछा है, रॉन्ग कौन सा हो गया, सेकंड। तो यहाँ पे आंसर हो गया सेकंड। किसमें, क्वेश्चन नंबर 20 के अंदर। आगे देखते हैं 21 में।
Which enzyme is found in specially heterocyst? कौन सा एंजाइम विशेषतः हेटेरोसिस्ट में पाया जाता है? तो आप कह सकते हैं कि सिट्रेट सिंथेटेज, फॉस्फेटेज, नाइट्रोजनेज या all of these. Nitrogenase enzyme जो है वो स्पेशली हेटेरोसिस्ट के अंदर है, बाकी अन्य कोशिकाओं के अंदर नहीं है, अदर सेल्स में नहीं है। तो हेटेरोसिस्ट में स्पेशली कौन सा एंजाइम है, विशेष रूप से एंजाइम कौन सा होता है? नाइट्रोजनेज। तो बच्चों आंसर हो गया third option. 22, which one is incorrect with respect to rule of binomial nomenclature? Biological names are generally in Latin and printed in italics. Italics का मतलब तिरछे बच्चों में उसको प्रिंट करते हैं। Printed in italics to indicate their Greek origin. ये तिरछे छपे हैं और इनके ग्रीक ओरिजिन को दर्शाता है। नहीं बच्चों, तिरछा होना इनका ओरिजिन कौन सा होता है? लैटिन इनका ओरिजिन होता है, लैटिन भाषा में नाम लिखे जाते हैं। First word represent the genus name and the second is specific epithet. बिल्कुल सही है। पहला नाम किसका होता है? वंश का। दूसरा नाम किसका होता है? जाति का। Both the words in name when handwritten are separately underline. जब दोनों नाम हाथों से लिखे जाते हैं तो अलग-अलग बच्चों क्या करते हैं, उसको अंडरलाइन करते हैं। बिल्कुल, तो बच्चों यहाँ पे आंसर कौन सा हो गया? दूसरा इसका करेक्ट आंसर है। ये बच्चों यहाँ पे इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया। ठीक है, तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया? 22 के अंदर सेकंड ऑप्शन अपन कह सकते हैं। Next 23, what is the common in case of cats and dog? बिल्ली व कुत्ते में क्या समान है? ये बच्चों बिल्कुल एनसीईआरटी की लाइन है। देखो बिल्ली और जो कुत्ते हैं, कैट और जो डॉग है, आप कह सकते हैं इनके अंदर जो फैमिली है वो डिफरेंट डिफरेंट है, लेकिन इनका जो ऑर्डर है वो बच्चों आप यहां पर क्या कह सकते हैं, एक ही है। ठीक है, ये यहां पर एक ही ऑर्डर में आते हैं, एनसीईआरटी की लाइन है। Next 24, which of the following is not taxon but a category. थोड़ा सा बच्चों मैं आपका ध्यान यहाँ पे चाहूंगा, एक अच्छा क्वेश्चन लगा तो मैंने आपको इस तरीके से दे दिया। जैसे टेक्सोनोमी के अंदर क्लासिफिकेशन करने के लिए आप लोग जो कैटेगरी काम में लेते हो, जैसे मान लो किंगडम है, है ना, phylum, class, order, family, genus, species, ये सब बच्चों क्या होते हैं, कैटेगरी होते हैं। और इन कैटेगरी के जो एग्जाम्पल्स है उन्हें आप टेक्सोन कह सकते हो। जैसे मान लो किंगडम क्या है, एक कैटेगरी है, but Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia, ये सब बच्चों यहाँ पर क्या है, टेक्सोन। तो देखो डिवीजन जो है फाइलम या डिवीजन, ये यहाँ पर क्या है, एक कैटेगरी है, कोई टेक्सोन नहीं है। जबकि एंजियोस्पर्म, पॉलीपेटली, हिबिस्कस, ये बच्चों क्या है, इन कैटेगरी के एग्जाम्पल है, मतलब ये टेक्सोन हो गए। ठीक है, तो कौन सा यहाँ पे टेक्सोन नहीं है लेकिन कैटेगरी है, आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, फर्स्ट ऑप्शन आप यहाँ 24 के अंदर बता सकते हैं। समझ गए, ये अपने सामने कंडीशन है। 25 की बात करें, In reference to single celled organisms we can not very clearly differentiate in these two terms. अगर आप एक कोशिकीय जीव की बात करो तो एक कोशिकीय जीव के संदर्भ में आप किनको डिफरेंशिएट नहीं कर सकते। तो याद रखना जो एक कोशिकीय जीव होता है वो सिंगल सेल से बनता है। जब यह सेल डिवीजन करता है तो देखो बच्चों एक से कितनी बन गई, दो सेल, और फिर दो से यहाँ पर सेल कितनी बन जाती है, चार, तो वन टू टू और टू टू फोर। तो देखिए बच्चों अपन यहाँ पर कह सकते हैं कि नंबर ऑफ सेल जो है वो क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है, और नंबर ऑफ सेल इंक्रीज हो रही है, कोशिकाओं की संख्या बढ़ रही है, इसे आप लोग क्या कहते हैं, ग्रोथ। लेकिन देखो यहाँ पर तो एक ऑर्गेनिज्म सिंगल सेल से बनता है, तो यहाँ पे नंबर ऑफ सेल के इंक्रीज होने के साथ साथ जो ऑर्गेनिज्म है, जो इंडिविजुअल है, जो जीव है, उसकी संख्या बढ़ रही है, और जीवों की संख्या बढ़ना क्या कहलाता है, रिप्रोडक्शन। तो याद रखना ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन ये एक कोशिकीय जीवों के लिए एक ही चीज है, इनमें कोई डिफरेंशिएशन नहीं होता। तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, सेकंड ऑप्शन अपन यहाँ पे कह सकते हैं करेक्ट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26 की बात करें, which among the following has less character in common in comparison to other. जैसे मान लो बच्चों यहाँ पे क्या होता है किंगडम, और यहाँ पे नीचे की तरफ क्या होता है स्पीसीज। अगर आप कंडीशन देखें तो ज्यादा कॉमन कैरेक्टर किसमें है, देखिए जो स्पीसीज है इनमें कॉमन कैरेक्टर क्या होते हैं ज्यादा। आप जैसे जैसे ऊपर आते हैं तो कॉमन कैरेक्टर धीरे धीरे क्या होते हैं, कम हो जाते हैं। तो सबसे कम लेस कॉमन कैरेक्टर जो है वो किसमें होते हैं, वो आप कह सकते हैं ऑर्डर के अंदर होते हैं। मतलब 26 में बच्चों करेक्ट आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, फर्स्ट ऑप्शन हो गया। एनसीईआरटी की लाइन है कि अगर आप ऊपर की तरफ जाते हो, स्पीसीज से ऊपर की तरफ जाते हो तो बच्चों समान लक्षण धीरे धीरे क्या हो जाते हैं, कम हो जाते हैं। Next 27, correctly match the list first with list second. House flies, बच्चों हाउस फ्लाई घरेलू मक्खी क्या होती है, मस्का डोमेस्टिका। मैन मनुष्य क्या होता है, होमोसेपियन। वीट, वीट, वीट बच्चों यहाँ पर क्या है, आप कह सकते हैं टिट्रिकम एस्टिवम है। मैंगो क्या है, मैंजीफेरा इंडिका। ये बच्चों यहाँ पर इनके बॉटनिकल नेम है। तो अपन मैचिंग यहाँ कर लेते हैं, ए के साथ में टू, ये तो नहीं हो सकते, बी के साथ में फोर, बी के साथ में फोर, सी के साथ में फर्स्ट, सी के साथ में फर्स्ट और डी के साथ में थ्री। तो बिल्कुल डी के साथ में यहाँ पे क्या आ गया, थ्री आ गया। तो करेक्ट आंसर बच्चों यहाँ पे कौन सा हो गया, सेकंड ऑप्शन हो गया twenty number, twenty seven number question के अंदर। नेक्स्ट आगे बात करते हैं ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन में। Consider the given statement, collection of preserved plants and animal specimen for study and reference. परिरक्षित पादपों तथा जंतु प्रादर्शों का अध्ययन कर सकते हैं। ये बच्चों एक्चुअली स्टेटमेंट है एंड ये जो स्टेटमेंट आप देख रहे हो ये आपको बताने कि म्यूजियम के लिए सही कौन से हैं, अबाउट म्यूजियम। तो बिल्कुल अपन यहाँ पर कह सकते हैं कि म्यूजियम के अंदर हम लोग क्या करते हैं, जो प्रिजर्व्ड प्लांट है, प्रिजर्व्ड का मतलब क्या होता है, मरने के बाद उस पर केमिकल का छिड़काव करके हम उसको परिरक्षित कर लेते हैं, हम उसको प्रिजर्व कर लेते हैं ताकि वो सड़े नहीं, ताकि वो डिकम्पोज नहीं हो। तो बिल्कुल ये स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है।
Collection of skeletons of animals also possible, बिल्कुल जो एनिमल्स के स्केलेटन होते हैं उनका बच्चों हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पर कलेक्शन कर सकते हैं। Animals are kept in protected environment under human care in living condition. बच्चों म्यूजियम के अंदर अपन यहाँ पर कह सकते हैं कि म्यूजियम के अंदर लिविंग ऑर्गेनिजम्स को नहीं रखा जाता, बल्कि डेड ऑर्गेनिज्म जो है उनको रखा जाता है। These are generally set up in educational institute such as schools and college. बिल्कुल सही बात है, स्कूल कॉलेज में भी इनको हम लोग बना सकते हैं। स्पेसिमेन आर कंजर्व्ड, बच्चों कंजर्वेशन नहीं होता, एक तो होता है प्रिजर्वेशन, एक होता है कंजर्वेशन। प्रिजर्वेशन होता है मरने के बाद, कंजर्वेशन होता है जीवित जीवों का संरक्षण। तो यहाँ पे याद रखना म्यूजियम में कंजर्वेशन नहीं होता बल्कि प्रिजर्वेशन होता है। लिक्विड नाइट्रोजन वगैरह ये नहीं बच्चों, ये तो क्रायो प्रिजर्वेशन में होता है, ठीक है। तो यहाँ पे इसने कहा कि कितने स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है इसके लिए, है ना। तो यहाँ पे देखो ए जो है वो बिल्कुल सही है, बी यहाँ पर क्या है सही है, सी बच्चों यहाँ पे रॉन्ग हो गया, डी बिल्कुल करेक्ट है और ई जो है वो भी रॉन्ग हो गया। तो यहाँ पे बच्चों सही कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन, कि भाई तीन स्टेटमेंट जो है वो बच्चों यहाँ पर म्यूजियम के लिए क्या है सही है। समझ गए कितने स्टेटमेंट, तीन स्टेटमेंट। फोर्थ आंसर आ गया तीन statement. Question number 29, Whittaker fail to give any place to one of the following in his classification. Whittaker अपने वर्गीकरण में निम्न में से किस एक को स्थान देने में असफल रहा? बच्चों साइनोबैक्टीरिया मोनेरा में डाल दिया, स्लाइम मोल्ड प्रोटिस्टा में आ गया, प्रियोन जो है याद रखना ये अकोशिकीय है, नॉन सेलुलर है, इसे किसी भी किंगडम में नहीं रखा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13 देखते हैं। Two kingdom system of classification can not distinguish between, दो जगत वर्गीकरण अवधारणा निम्न के मध्य अंतर प्रदर्शित नहीं करती। बिल्कुल देखो बच्चों एनसीईआरटी की लाइन है, आप प्रोकैरियोटिक को यूकैरियोटिक से अलग नहीं कर सकते, फोटोसिंथेटिक को नॉन फोटोसिंथेटिक से, एक कोशिकीय को बहुकोशिकीय से। अर्थात जो दो जगत अवधारणा है, जो टू किंगडम सिस्टम है, उसमें सभी एनिमल्स को, सभी I mean to से सभी ऑर्गेनिजम्स को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, प्लांटी एंड एनिमेलिया। जिसमें सेल वॉल थी वो प्लांटी, जिसमें बच्चों सेल वॉल नहीं थी वो कौन सा था, एनिमेलिया था। ठीक है, ये बात अपन यहां पर कह सकते हैं। इसके अलावा सिर्फ सेल वॉल का होना और सेल वॉल का नहीं होना, ये बच्चों बेसिस था क्लासिफिकेशन का, एक कोशिकीय, बहुकोशिकीय, photosynthetic, non photosynthetic, prokaryotic, eukaryotic से इसको कोई मतलब नहीं था। तो यहाँ पे आंसर कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन हो गया। 31 की बात करते हैं। How many kingdoms of R H Whittaker's classification have cell wall? Cell wall कितने किंगडम में थी। देखो बच्चों टेबल में से क्वेश्चन मैंने बनाया है, पूरा मैंने प्रयास किया है, जी जान से बच्चों प्रयास किया है कि भाई आप जो है एनसीईआरटी को कवर कर ले, ठीक है। तो देखो बच्चों मोनेरा जो है उसमें सेल वॉल होती है, प्रोटिस्टा में सेल वॉल होती है, फंजाई में सेल वॉल होती है, प्लांटी में नो डाउट सेल वॉल होती है, एनिमेलिया में सेल वॉल नहीं होती। तो पांच में से खाली चार ही ऐसे किंगडम है जिसमें बच्चों सेल वॉल होती है। तो यहाँ पे आंसर जो है 31 में अपन क्या बता देंगे, first option 4। 32, Archaebacteria differ from other bacteria in having a different A and this feature is responsible for their survival in extreme condition A is. आद्य जीवाणु अन्य जीवाणुओं से एक भिन्न रखते हैं लक्षण उनमें चरम परिस्थितियों में जीवन क्षमता बनाए रखने में सहायता करते हैं, ये ए है। तो देखो बच्चों अपने को पता है यहाँ पे आंसर कौन सा है, सेल वॉल। जो आर्की बैक्टीरिया है उसमें सेल वॉल शुडोम्यूरिन से बनती है, ठीक है। उसमें अब देखो एनसीईआरटी की लाइन है एज it is कि आर्की बैक्टीरिया में जो कोशिका भित्ति है उसकी संरचना अलग है, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर तो कोशिका भित्ति हो गया, एनसीईआरटी की लाइन है। थोड़ा सा बताना चाहूंगा मैं आपको कि आर्की बैक्टीरिया में जो सेल वॉल है वो बच्चों शुडोम्यूरिन से बनती है, और जो सामान्य बैक्टीरिया है उसमें किससे बनती है, म्यूरिन से, उसमें बनती है पेप्टिडोग्लाइकन से, दोनों की बात है। इसके अलावा सेल मेम्ब्रेन जो है उसमें लिपिड के जो मॉलिक्यूल्स है वो लिपिड के मॉलिक्यूल्स ब्रांच्ड है, किसके अंदर, आर्की बैक्टीरिया में, जिससे सेल वॉल सेल मेम्ब्रेन जो है ये एक्सट्रीम कंडीशन के अंदर भी उसको सर्वाइव करने के लिए हेल्प प्रोवाइड करते हैं। Next 33 number question, colourless unicellular cell wall bound spherical और rod shape micro organism and lacking organised nucleus, ठीक है बच्चों इसमें सुसंगठित केंद्रक नहीं होता, मतलब मोनेरा है, और मोनेरा के अंदर भी कलरलेस, इसका मतलब कलरलेस का मतलब साइनोबैक्टीरिया नहीं हो सकता, साइनोबैक्टीरिया में तो क्लोरोफिल होता है, और इसमें रोड शेप है, तो देखो बच्चों रोड शेप का यहाँ पर क्या हो सकता है, बैक्टीरिया हो सकता है, क्योंकि जो माइकोप्लाज्मा है उसकी शेप तो फिक्स ही नहीं है, वो तो कैसे भी हो सकता है। तो आंसर यहाँ पे हो गया bacteria. 34 number question, all the following are true about bacterial cell wall except it. जीवाणुवीय कोशिका भित्ति के बारे में सही है, इसके अलावा जीवाणु की जो कोशिका भित्ति है याद रखना इज कंपोज्ड ऑफ पेप्टिडोग्लाइकन, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। बैक्टीरिया को शेप देती है, बिल्कुल सही है। नॉट प्रोटेक्टिव स्ट्रक्चर, नहीं भाई, जो बैक्टीरिया की सेल वॉल है वो तो बच्चों सुरक्षा देती है, प्रोटेक्शन देती है। तो यहाँ पर स्टेटमेंट क्या हो गया, wrong. Does not stain with simple dye, बिल्कुल सिंपल डाई से स्टेनिंग नहीं कर सकते। तो यहाँ पे कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है, तो आंसर बच्चों यहाँ पे कौन सा हो गया, थर्ड ऑप्शन हो गया, ठीक है। देखो बच्चों एक क्वेश्चन में चार ऑप्शन है और ये चार ऑप्शन अपने आप में चार सेपरेट क्वेश्चन होते हैं। हालांकि मैटर अपने पास कम था, खाली दो ही चैप्टर थे, उससे मेरे को 120 सवाल बनाने थे। 120 क्वेश्चन का मतलब होता है हर ऑप्शन में हर क्वेश्चन में चार ऑप्शन है, तो बच्चों आप लगभग 400 क्वेश्चन हो गए हैं, ठीक है। फिर भी पूरी कोशिश की गई है ताकि आप अच्छे से पेपर को दो और आपका जो पेपर है वो सफल हो जाए, आपका पेपर जो टॉपिक जो आपका है वो बच्चों क्या हो जाए, तैयार हो जाए।
Next 35, one of the reason to include cyanophyceae मतलब साइनोबैक्टीरिया इन प्रोकैरियोट। जो साइनोबैक्टीरिया है उसको प्रोकैरियोटिक में क्यों रखा गया? तो बच्चों सीधी सी बात है, प्रोकैरियोटिक में उसी को रखेंगे जिसमें न्यूक्लियस जो है वो प्रिमिटिव होगा, जिसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या होती है, एब्सेंट होती है, वो प्रोकैरियोटिक होता है। प्रेजेंस ऑफ म्यूसिलेज शीट, नहीं बच्चों म्यूसिलेज की शीट का होना प्रोकैरियोट से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि जो बैक्टीरिया है उसमें तो म्यूसिलेज की शीट होती ही नहीं है वैसे भी। अब्सेंस ऑफ न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, बिल्कुल इसमें ऑर्गेनाइज्ड न्यूक्लियस नहीं है, इसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं है। प्रेजेंस ऑफ 70S ribosome, बच्चों 70S ribosome जो है वो आप कह सकते हैं साइनोबैक्टीरिया में है, लेकिन जो प्रोकैरियोटिक में रखा गया है उसका बच्चों रीजन सिर्फ और सिर्फ यहां पर क्या है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का न होना, वेल ऑर्गेनाइज्ड न्यूक्लियस का नहीं होना, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का नहीं होना, ये रीजन है जिससे हमने साइनोबैक्टीरिया को कहां रखा गया है, प्रोकैरियोटिक में रखा है, मोनेरा में रखा है। नेक्स्ट 36, माइकोप्लाज्मा is, mycoplasma क्या है बच्चों, एनसीईआरटी की लाइन है कि माइकोप्लाज्मा ऑक्सीजन के बिना भी जीवित रह सकता है, ऑक्सीजन के बिना जीवित रह सकता है, मतलब सामान्यतः ऑक्सीजन की उपस्थिति में रहता है। ठीक है, तो कैसा हो गया, अपन कह सकते हैं ये हो गया ऑब्लिगेटरी एरोबिक। ऑब्लिगेटरी एरोबिक का मतलब क्या है, 100% aerobic no, 100% anaerobic no. Facultative का मतलब होता है बच्चों सम टाइम, तो some time aerobic no, some time anaerobic, ये बच्चों बिल्कुल सही है, मतलब कभी कभी वो एनएरोबिक है, अदरवाइज वो O2 की प्रेजेंस में होता है, O2 की एब्सेंस में सर्वाइव कर सकता है, इसका मतलब मेनली O2 की प्रेजेंस में है। तो बच्चों आंसर यहां पे कौन सा ऑप्शन हो गया, फोर्थ ऑप्शन 36 में अपन यहां पर बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 37 की बात करें, ये बच्चों वही क्वेश्चन है मैचिंग का। अब देखो बच्चों यहाँ मैचिंग में आपके सामने काफी सारे डाटा है जो आपको यहाँ पर मैच करने हैं। वायरस की बात अपन यहाँ सबसे पहले करें तो वायरस जो है अपन यहाँ कह सकते हैं उससे डिजीज कौन सी होती है बच्चों, वायरस से अपन कह सकते हैं एक तो स्मॉल पॉक्स होता है, इसके अलावा वायरस से क्या हो सकता है, वायरस से बच्चों अपन यहाँ कह सकते हैं डिजीज की बच्चों बात अपने को यहाँ बतानी है, तो वायरस से जो हर्पिस रोग है वही बच्चों किससे होता है, अपन कह सकते हैं वायरस से हुआ करता है, समझ रहे। आगे बच्चों कंडीशन देखते हैं इसके बाद में। फिर है विरोइड, बच्चों विरोइड की बात अपन यहाँ पे करें तो विरोइड जो है आप कह सकते हैं इससे डिजीज कौन सी होती है, पटेटो स्पिंडल ट्यूबर। और बच्चों विरोइड जो है, हाँ उसकी बच्चों डिस्कवरी किसने की थी, टीओ डायनर ने की थी। फिर देखो बच्चों यहाँ पे अपने सामने कौन सा है, ये अपने सामने है बैक्टीरिया। बैक्टीरिया जो है उससे बच्चों डिजीज कौन सी होती है, टाइफाइड होती है। और जो बैक्टीरिया वगैरह है आप उसमें कह सकते हैं टाइफाइड यहाँ पे हो गया बैक्टीरिया के अंदर, ठीक है। फिर देखो बच्चों यहाँ पर है बीजीए ब्लू ग्रीन एल्गी, इससे बच्चों क्या होता है, इससे वाटर ब्लूम होता है, ठीक है। ये कह सकते हैं कि पानी के अंदर तेजी से बच्चों वृद्धि करते हैं, ठीक है, ये भी एनसीईआरटी की लाइन है, ओके। पर जो फर्स्ट चैप्टर एनसीईआरटी का है ट्वेल्थ क्लास वाली बुक में वहां दे रखा है, लेकिन बच्चों है तो एनसीईआरटी का, तो हमें इसको ढंग से पढ़ना पड़ेगा, हमारी बच्चों जिम्मेदारी है ये। इसके बाद बच्चों बीजीए जो है वो कैसा होता है, ये होता है फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रोपिक होता है, ये फूड का फॉर्मेशन क्या कर सकता है, खुद कर सकता है। तो बच्चों यहाँ पर मैचिंग की बात अपन यहाँ पे करें, ठीक है, तो बच्चों मैचिंग यहाँ पे कौन सा हो गया, ए के अंदर आ गया फोर और सेवन, फोर और सेवन। विरोइड के अंदर बच्चों क्या आ गया, one and five, one and five. Bacteria में क्या आ गया बच्चों, बैक्टीरिया के अंदर अपने आ गया सिक्स, टाइफाइड। बीजी में क्या आ गया, two and three, two and three. तो बच्चों आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन हो गया। Okay, next question number thirty eight की बच्चों बात करें, which one is living character for virus, विषाणु के लिए कौन सा एक कथन सही है। दे कुड बी क्रिस्टलाइज, बिल्कुल सही है। They have own machinery, नहीं बच्चों विषाणु में राइबोसोम नहीं होता, वायरस में खुद की मशीनरी, खुद का साइटोप्लाज्म नहीं होता। दे हैव साइटोप्लाज्म नहीं होता। दे आर ओब्लिगेटरी पैरासाइट, ये बच्चों क्या कह सकते हैं आप, ये अविकल्पी परजीवी है, ठीक है। लेकिन देखो बच्चों स्टेटमेंट तो यहाँ पर दो सही है, लेकिन वायरस का जो लिविंग कैरेक्टर है, लिविंग कैरेक्टर की बात अपन यहाँ पे करें तो लिविंग कैरेक्टर जो है वो बच्चों कौन सा हो गया, लिविंग कैरेक्टर यहाँ पे हो गया कि वो ऑब्लिगेटरी पैरासाइट है, मतलब परजीवी के समान भी काम कर सकते हैं, दूसरे जीव में जाकर क्या हो जाते हैं, एक्टिव हो जाते हैं। तो अपन यहाँ क्या बता सकते हैं, ये यहाँ पर एक ऐसा कैरेक्टर है जो लिविंग के जैसा हो गया, जो जीवित के समान हो गया। तो बच्चों आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन हो गया, इसका ध्यान रखना। इसके अलावा आगे बच्चों बात अपन करें क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन की। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन यहां पर है, tail of bacteriophage show resemblance with of, जीवाणु भोजी की पुच्छ किससे समानता दर्शाती है। बच्चों बैक्टीरियोफेज जो हुआ करता है, अगर आप कंडीशन देखें बैक्टीरियोफेज के बारे में ऐसे, तो देखो बच्चों बैक्टीरियोफेज की जो टेल हुआ करती है ना, ये टेल होस्ट के ऊपर बैठ जाती है, फिर जो बैक्टीरियोफेज है उसका डीएनए जो है आप कह सकते हैं होस्ट के अंदर चला जाता है। तो टेल क्या कर रही है, होस्ट से चिपक रही है। और बच्चों प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर, बैक्टीरिया के अंदर ऐसी कौन सी स्ट्रक्चर है जो होस्ट के साथ चिपकती है, ये बच्चों आंसर यहाँ पे कौन सा है, फ्लैजिला मूवमेंट करता है, फ्लैजिला मूवमेंट करता है। फिम्ब्री, फंक्शन ऑफ फिम्ब्री, बच्चों फिम्ब्री जो है आप कह सकते हैं वो फिम्ब्री क्या होती है, अटैचमेंट के लिए काम आती है। और जो देखो बच्चों यहाँ पर टेल फाइबर है वो भी क्या करते हैं, अटैचमेंट के लिए काम आते हैं। तो आंसर यहाँ पर क्या हो गया, फंक्शन ऑफ फिम्ब्री। बच्चों फ्लैजिला के साथ में इसका कोई रिलेशन नहीं है, फ्लैजिला मूवमेंट करता है, टेल फाइबर अटैचमेंट करता है, तो फ्लैजिला तो यहाँ पे हो ही नहीं पाएगा, ठीक है। फिम्ब्री बिल्कुल यहाँ पर क्या है, सही स्टेटमेंट है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन के अंदर।
ठीक है, आगे देखते हैं। Next question number 40, find the odd one. विषम को चुनिए, बिल्कुल चुनेंगे बच्चों। टाइफाइड अपन कह सकते हैं बच्चों किससे होता है? बैक्टीरिया से होता है। मम्पस, ये बच्चों यहाँ पर क्या है? एक वायरस है। रेबीज वायरस है। इन्फ्लुएंजा बच्चों किससे होता है? वायरस से होता है। तो बच्चों यहाँ पे जो ओड है क्वेश्चन नंबर 40 के अंदर वो कौन सा हो गया? फर्स्ट ऑप्शन हो गया टाइफाइड। ये बच्चों यहाँ पर विषम है, ये यहाँ पर क्या है? ओड है, क्योंकि ये बैक्टीरिया से होता है। क्वेश्चन नंबर 41 की बात करें, if a single species of bacteria and fungi is not present on earth, यदि सूक्ष्म जीव की एक भी प्रजाति और कवक पृथ्वी पर मौजूद नहीं होते। देखो बच्चों बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, काफी आप कह सकते हैं कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन यहाँ पर ये है जो एनसीईआरटी की लैंग्वेज को अपन ने मॉडिफाई करके फिर बनाया है। जैसे अगर मान लो बैक्टीरिया फंजाई की बात करूं तो बच्चों बैक्टीरिया और फंजाई के फंक्शंस तो बहुत सारे हैं, लेकिन बैक्टीरिया और फंजाई का जो मेन फंक्शन है, मेन फंक्शन बैक्टीरिया फंजाई का वो है डिकम्पोजिशन करना। बैक्टीरिया बच्चों नाइट्रोजन का फिक्सेशन भी कर सकता है, बट अर्थ के ऊपर उसका मेन फंक्शन वो नहीं है। फंजाई एंटीबायोटिक सिक्रेट करते हैं, बैक्टीरिया एंटीबायोटिक सिक्रेट करता है, वो उसका मेन फंक्शन नहीं है। नेचर के अंदर बैक्टीरिया फंजाई है तो उसका मेन रोल है डीकंपोजिशन करना। अगर मान लो वो ही नहीं होगा तो डीकंपोजिशन नहीं हो पाएगा। तो देखो बच्चों डेड बॉडीज और जो एक्सक्रेशन है, जो बच्चों मृत जीव होते हैं अपन कह सकते हैं, और जो उत्सर्जित पदार्थ है उनका ढेर लग जाएगा, उन्हें कोई डिकम्पोज कर ही नहीं पाएगा। तो बच्चों ये यहाँ बिल्कुल सुपर इसका आंसर कौन सा हो गया? फर्स्ट हो गया। There will be no disease on and death, बच्चों कोई डिजीज नहीं होगी। ये बच्चों यहाँ पे आप कह सकते हैं कोई इसका रीजनेबल आंसर बच्चों यहाँ पर नहीं है, इसका करेक्ट आंसर ये नहीं है, वैल्यूएबल आंसर नहीं है। बच्चों जो डिजीज वगैरह वो तो बिना माइक्रोब के भी हो सकती है, ठीक है, जैसे एल्गी वगैरह, मतलब सॉरी जो आप कह सकते हैं अदर स्ट्रक्चर उससे भी हो सकती है, ठीक है। नो एंटीबायोटिक नहीं बच्चों, बैक्टीरिया फंजाई जो है उसका मेन फंक्शन क्या है? डिकम्पोजिशन करना है। बाकी के जो बच्चों फंक्शंस है वो इसके साइड फंक्शंस है। मेन फंक्शन क्या होता है माइक्रोब का, बैक्टीरिया फंजाई का? डिकम्पोजिशन करना। तो आंसर बच्चों यहाँ पे नो डाउट कौन सा होगा? फर्स्ट ऑप्शन होगा। हो सकता है इसमें आपके दिक्कत आ गई हो, लेकिन बच्चों प्लीज इस बात को आप क्लियर कर लीजिए, बैक्टीरिया एंड फंजाई का मेन फंक्शन क्या है? डिकम्पोजिशन करना। क्वेश्चन नंबर 42, एबीसीडी को बच्चों पहचाना अपने को, तो ए यहां पर क्या है? हेड। फिर देखो बच्चों यहां पर ए क्या है? हेड, बिल्कुल। और बी बच्चों यहां पर क्या है? प्रोटीन की शीट है। सी देखो बच्चों यहां पर क्या है? कॉलर है। और डी देखो बच्चों यहां पर क्या है? इसके टेल है, इसके टेल फाइबर वगैरह जो है ये है। ओके, तो बच्चों यहाँ पे अपने को पता है मैचिंग कौन सी होगी इसकी? थर्ड हो गई। तो 42 में करेक्ट आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया? Third option. 43 की बात करें, The most extensive metabolic diversity in shown by the group of which organism? कौन से जीव का समूह सबसे ज्यादा व्यापक मेटाबॉलिक डाइवर्सिटी दिखाएगा? बच्चों सबसे ज्यादा जो विविधता है, उपापचय विविधता, जो मेटाबॉलिक डाइवर्सिटी है वो बच्चों बैक्टीरिया शो करता है। कौन शो करता है? बैक्टीरिया जो है वो बच्चों यहाँ पर शो करता है। तो यहाँ पे आंसर कौन सा हो गया? बैक्टीरिया। देखो बच्चों एनसीईआरटी की ये लाइन है। नेक्स्ट 44, ये भी देखो बच्चों एनसीईआरटी की लाइन है। कंटेजियम वाइवम फ्लूडियम मीन्स, अपन कह सकते हैं कि जो बेजेनरिक है, जो बच्चों वायरस टॉपिक है उसका क्वेश्चन यहाँ पर ये है। उसमें वायरस में क्या लिखा हुआ है कि अगर आप टबेको प्लांट जो है जिसमें वायरस का इन्फेक्शन हो चुका है, अगर आप उसको क्रश कर दो, अगर आप उसका जूस निकाल दो और उस जूस को अगर आप किसी हेल्दी प्लांट के ऊपर डाल दो तो टबेको प्लांट क्या हो जाएगा, उसके अंदर भी डिजीज कोज हो जाएगा, उसके अंदर भी मोजेक रोग हो जाएगा। ये है कंटेजियम वाइवम फ्लूडियम, मतलब इन्फेक्शन करने वाला एक लिविंग लिक्विड है ये। तो क्या हो गया? इन्फेक्शन फ्लूइड, बिल्कुल। इन्फेक्शन नॉन लिविंग, नो बच्चों, इन्फेक्शन लिविंग फ्लूइड, बिल्कुल ये बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट आंसर है। इन्फेक्टियस लिविंग फ्लूइड, संक्रामक जीवित द्रव है ये। 44 की बच्चों बात करें, Label figure A B and C. देखो बच्चों एनसीईआरटी का डायग्राम है। ए यहाँ पर क्या होता है, आप कह सकते हैं आरएनए है। बी बच्चों यहाँ पर क्या है, कैप्सिड है, या कह सकते हो उसमें कैप्सोमियर है। और देखो बच्चों सी जो है वो डायग्राम किसका है, टबेको मोजेक वायरस का। तो ए यहाँ पे है आरएनए, बी बच्चों क्या है, कैप्सिड, और सी क्या है, टबेको मोजेक वायरस। तो बच्चों आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया 45 के अंदर, सेकंड नंबर क्वेश्चन इसका आंसर हो गया। 46 की बात करें, देखो बच्चों यहाँ पर 46 में वही एनसीईआरटी के जो टेबल्स वगैरह है या एनसीईआरटी में जो अपने टॉपिक दे रखे हैं किंगडम के बारे में इंफॉर्मेशन, डिवीजन फाइलम के बारे में इंफॉर्मेशन, बच्चों वहां से क्वेश्चन मैंने यहाँ पर फ्रेम किया है। देखिए प्लीज, ट्यूबरोसम ये बच्चों क्या है, एक स्पीसीज है, मैं एक स्पीसीज है सोलेनम ट्यूबरोसम, आलू है। पोलिमोनियस बच्चों क्या है, एल्स, किसमें आता है, ऑर्डर में आता है। सोलेनम बच्चों यहाँ पर क्या है, सोलेनम यहाँ पर हो गया जीनस, सोलेनम ट्यूबरोसम। प्लांटी बच्चों क्या है, एक किंगडम है। सोलेनेसी क्या हो गई, फैमिली हो गई। तो देखो बच्चों फर्स्ट में यहाँ पे क्या आ गया, डी, टू में यहाँ पर क्या आ गया, सी, टू में सी, ये सही है। थ्री में ई, थ्री में ई, और बच्चों फोर में यहाँ पर क्या है, बी, फोर में बी, और फाइव में यहाँ पर क्या आ गया, ए। तो करेक्ट आंसर जो है वो यहाँ पे कौन सा हो गया, फर्स्ट ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 47 की बात करें, माइकोप्लाज्मा आर, माइकोप्लाज्मा होते हैं organisms that completely lack a cell wall. बिल्कुल सही स्टेटमेंट है बच्चों, माइकोप्लाज्मा में क्या नहीं होती, सेल वॉल नहीं होती। ये सबसे स्मॉल सेल है, स्मॉलेस्ट सेल बच्चों यहाँ पर ये है। Organisms that contain that can survive without oxygen, बच्चों माइकोप्लाज्मा जो है वो बिना ऑक्सीजन के जीवित रह सकते हैं। ठीक है, तो बच्चों आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन हो गया। क्वेश्चन नंबर 48 की बच्चों बात करें, Methanogens are present in, methanogen उपस्थित होते हैं, तो बच्चों मिथेनोजन कहां पर होते हैं? Gut of several ruminant animal. जो बच्चों रूमिनेंट एनिमल्स है उनके पेट में क्या होते हैं? आप कह सकते हैं मिथेनोजन होते हैं। बिल्कुल बच्चों मार्श एरिया जो है, जो दलदल एरिया है, वहां भी मिथेनोजन होते हैं। हॉट स्प्रिंग में बच्चों मिथेनोजन नहीं होते, बल्कि हॉट स्प्रिंग के अंदर कौन होते हैं? थर्मो एसिडोफिल होते हैं। तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया? Fourth option, both one and two. तो बच्चों 48 में जो करेक्ट आंसर वो कौन सा हो गया? Both 1 and 2। 49 hot spring, तो देखो बच्चों हॉट स्प्रिंग में क्या होते हैं? थर्मोएसिडोफिल। साल्टी एरिया में कौन होते हैं? हेलोफिल। बैक्टीरिया जो है बच्चों उसमें क्या होती है? Rigid cell wall. Cyanobacteria क्या करता है? वाटर ब्लूम करता है, ब्लूम इन वाटर बॉडी। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर कौन सा हो गया? फर्स्ट में बी, फर्स्ट में बी, सेकंड में ए, थर्ड में डी और सी में 4। आंसर बच्चों यहाँ पे कौन सा हो गया? सेकंड ऑप्शन, बिल्कुल अपन यहाँ पे इसका सही आंसर दे सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 50, की a taxonomical aid used for identification of plants and animals based on similarities and dissimilarities, its each statement is called. कुंजी के एक वर्गीकी सहायक सामग्री है जिसका प्रयोग पादपों और जंतुओं की पहचान के लिए करते हैं। यह समानताओं और असमानताओं पर आधारित है। ठीक है, इसके प्रत्येक वक्तृत्व को आप क्या कहोगे? कि a taxonomical aid used for identification of plants and animals based on similarities and dissimilarities, its each statement is called. तो बच्चों की में दो स्टेटमेंट है और हर स्टेटमेंट क्या होता है? लीड, और दो लीड को आप एक साथ क्या बोल सकते हो? कपलेट। तो यहाँ पे आपको ईच स्टेटमेंट पूछा है, तो बच्चों स्टेटमेंट यहाँ पे क्या हो गया? लीड हो गया। क्वेश्चन नंबर 50 में आंसर कौन सा हो गया? सेकंड अपन आंसर देंगे। 51 कोमा शेप बैक्टीरिया आर, बच्चों कोमा शेप का बैक्टीरिया कौन सा है? बेसिलस बच्चों यहाँ पे नहीं है, माइकोप्लाज्मा नहीं है, ऑल ऑफ this, vibrio. तो बच्चों कोमा शेप यहाँ पे कौन सा होगा? सेकंड आंसर जो है विब्रियो, वो अपन कह सकते हैं यहाँ पर कोमालेस है। ठीक है, 52 की बात करें, in the given taxonomic category the missing rank A, B and C are sequentially in reference to a plant. देखो बच्चों इस क्वेश्चन में अगर आपने गलती की है तो प्यारे बच्चों, डियर स्टूडेंट्स, प्रिय विद्यार्थियों, आपने शायद ये नहीं देखा होगा कि आपको यहाँ पे प्लांट के बारे में बताना है। तो प्लांट में बच्चों कभी भी याद रखना फाइलम नहीं होता, बल्कि प्लांट के लिए क्या आता है? डिवीजन आता है प्यारे बच्चों। तो kingdom, division, class, order, family, genus, species. तो देखो बच्चों यहाँ पर एबीसी क्या है? Genus, order, division, genus, order, division. Answer बच्चों यहाँ पे कौन सा हो गया? थर्ड ऑप्शन हो गया। ठीक है प्यारे बच्चों, नेक्स्ट आगे बात करते हैं 52 के बाद में 53 की।
Cell division occurs in plants and in animals respectively. पादपों और जंतुओं में कोशिका विभाजन क्रमशः पाया जाता है। देखो बच्चों, एनसीईआरटी में जो वृद्धि वाला अपना आर्टिकल है वहां से क्वेश्चन ये बनाया हुआ है। तो प्लांट जो है बच्चों उसमें वृद्धि होती है जीवन पर्यंत, तो प्लांट में जो सेल डिवीजन है वो बच्चों कंटिन्यूअसली होता है, और जो एनिमल्स है उनमें cell division only up to a certain age. बच्चों यहाँ पर जो एक सर्टेन एज आप कह सकते हैं, कंटेन नहीं, यहाँ पे जो सर्टेन एज है उस सर्टेन एज तक क्या हो सकता है बच्चों, अपन कह सकते हैं सर्टेन एज तक बच्चों अपन क्या कह सकते हैं यहाँ पर ग्रोथ होती है, ठीक है, सर्टेन एज तक क्या होती है, ग्रोथ होती है। ओके, आगे बात करें इसके बाद में आंसर बच्चों फर्स्ट है, प्लांट में कैसा होता है ग्रोथ, अनलिमिटेड, और जो एनिमल उसमें कैसा होता है, सर्टेन एज तक होता है, ठीक है। ये बच्चों आप यहाँ पर कह सकते हैं कि सेल डिवीजन के बारे में पूछा है, और सेल डिवीजन जो है आप यहाँ पर जान लीजिए, ये सेल डिवीजन बच्चों यहाँ पे ग्रोथ के रेस्पेक्ट में है। जैसे मान लो यहाँ पे चोट लग गई तो सीधी सी बात है बच्चों यहाँ भी डिवीजन होगा ही, ठीक है, बट वो यहाँ पे ग्रोथ से रिलेटेड नहीं है, वो रिलेटेड किससे हो गया, रिपेयरिंग से हो गया। तो इस क्वेश्चन के ऑप्शन के अकॉर्डिंग यहाँ पे आंसर कौन सा जाएगा, फर्स्ट आंसर, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आगे देखते हैं question number 53, all eubacteria have, सभी you bacteria में पाया जाता है। तो देखो बच्चों बैक्टीरिया जो है you bacteria उसमें सेल वॉल है, नाइट्रोजनेस जो है वो बच्चों सारे you bacteria में नहीं होता, हेटेरोसिस्ट जो है वो सारे बैक्टीरिया you bacteria में नहीं होता, खाली साइनोबैक्टीरिया में होता है। तो बच्चों आंसर जो है 54 में वो कौन सा हो गया, फर्स्ट ऑप्शन हो गया। Next 55, bacteria mainly reproduce by, bacteria मुख्य रूप से प्रजनन करते हैं by binary fission, by endospore, zoospore, by cyst. बच्चों सबसे ज्यादा मेनली बात अपन करें बैक्टीरिया में तो रिप्रोडक्शन किससे होता है, सेल डिवीजन से होता है, मतलब किससे होगा, बाइनरी फिजन से होगा। तो बच्चों 55 में जो करेक्ट आंसर कौन सा हो गया, अपन कह सकते हैं फर्स्ट है। 56 की बात करें, साइनोबैक्टीरिया आर, साइनोबैक्टीरिया होते हैं यूनिसेलुलर, कॉलोनियल, फिलामेंटस या ऑल ऑफ these. तो देखो बच्चों साइनोबैक्टीरिया जो है अपन कह सकते हैं वो यूनिसेलुलर भी हो सकते हैं बच्चों, कॉलोनी के अंदर भी रह सकते हैं, और आप कह सकते हैं कैसे हो सकते हैं, फिलामेंटस भी ये हो सकते हैं। तो बच्चों यहाँ पे जो करेक्ट आंसर वो कौन सा हो गया, ऑल ऑफ these आ गया यहाँ पे करेक्ट आंसर। तो बच्चों 56 में जो आंसर है वो अपना क्या जाएगा, वो बच्चों आंसर यहाँ पे जाएगा फोर्थ। 57 की बात करें, richest source of bacteria is, बच्चों जीवाणुओं का प्रचुर स्रोत है। बच्चों सबसे ज्यादा जीवाणु जो है वो कहाँ पाए जाते हैं, अगर आपको ये पूछा जाए कि जीवाणु सबसे ज्यादा कहाँ पर है, बैक्टीरिया बच्चों मेनली कहाँ होते हैं, सबसे इजीली आपको बैक्टीरिया कहाँ मिलेंगे, मिट्टी के अंदर मिलेंगे। दो चुटकी मिट्टी की कीमत तुम क्या जानो रमेश बाबू, यहाँ तो बैक्टीरिया होते हैं, ये तो बैक्टीरिया जानते हैं।
तो आंसर यहाँ पे हो गया सोइल। तो बच्चों 57 में जो करेक्ट आंसर है वो कौन सा होगा, आप कह सकते हैं 2। 58, the most oldest Monera, बच्चों सबसे पहले जो मोनेरा आया था वो कौन सा आया था, आर्की बैक्टीरिया, ये सबसे प्राचीनतम मोनेरा है। Next, in the five kingdom system of classification which single kingdom out of the following can include the blue green algae, nitrogen fixing bacteria and methanogens archaebacteria. तो देखो बच्चों आप कह सकते हैं साइनोबैक्टीरिया का होना, ब्लू ग्रीन एल्गी का होना और नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया का होना और आर्की बैक्टीरिया का होना, ये बच्चों कौन से किंगडम की बात यहाँ पे चल रही है, मोनेरा किंगडम की बात चल रही है। तो 59 में जो आंसर है वो कौन सा हो गया अपने सामने, थर्ड ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट, इसके बाद में 58 की बात करें, the most oldest Monera, बच्चों सबसे ओल्डेस्ट मोनेरा यहां पर कौन सा हो गया, आगे क्वेश्चन देखते हैं, question number 60, in Whittaker's five kingdom classification, Whittaker की पांच जगत वर्गीकरण में यूकैरियोट्स को सम्मिलित किया गया है। तो देखो बच्चों यूकैरियोट्स को जो है आप जानते हो फाइव किंगडम में जो मोनेरा है वो प्रोकैरियोटिक है, बाकी प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटी, एनिमेलिया ये कैसे होते हैं, यूकैरियोटिक होते हैं। तो only four out of the five kingdom ये बच्चों क्या है यहाँ पर आप कह सकते हैं यूकैरियोटिक है। तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया 60 के अंदर, फर्स्ट बच्चों यहाँ पे आंसर हो गया। नेक्स्ट 61 नंबर क्वेश्चन की बात करें, the phylogenetic system refers to, बच्चों फाइलोजेनी की बात अगर आ जाए, जातिवर्तीता की बात अगर यहां पे आ जाए, तो याद रखना फाइलोजेनिक क्लासिफिकेशन के अंदर हम लोग जो अरेंजमेंट करते हैं वो इवोल्यूशन के बेसिस पे करते हैं। जो सबसे पहले एवोल्यूशन हुआ वो पहले आ जाएगा, उसके बाद जिसका एवोल्यूशन हुआ वो उसके आगे आ जाएगा। तो इवोल्यूशन के बेसिस पे अगर आप क्लासिफिकेशन कर रहे हो तो बच्चों इसे हम लोग क्या कहेंगे, इसे हम लोग कहेंगे फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन। तो क्या हो गया, grouping according to the floral system, no कोई मतलब नहीं है। Grouping of plants in order their increasing complexity, no. Grouping according to the evolutionary trends, बिल्कुल इवोल्यूशन के बेसिस पर अगर बच्चों आप कर रहे हो ना तो इसको हम लोग क्या कह सकते हैं, इसको हम लोग कह सकते हैं फाइलोजेनेटिक सिस्टम। ठीक है, तो 61 में आंसर कौन सा हो गया, थर्ड ऑप्शन। 62 की बात करें, nitrogenase enzyme is found in Nostoc in the cell of, Nostoc की किस कोशिका में नाइट्रोजिनेज एंजाइम पाया जाता है? तो अपने को पता है जो हेटेरोसिस्ट कोशिका होती है बच्चों उसमें क्या पाया जाता है, नाइट्रोजिनेज एंजाइम पाया जाता है। नेक्स्ट, इसके बाद में विरोइड्स है, बच्चों विरोइड में क्या होता है, विरोइड में सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, आरएनए होगा। उसका बच्चों मोलिकुलर वेट क्या होगा, कम होगा, क्योंकि इसके आरएनए के अंदर न्यूक्लियोटाइड्स ही कम होते हैं। तो बच्चों इसका मोलिकुलर वेट क्या हो गया, कम हो गया। एनसीईआरटी की लाइन है ये। तो क्या हो गया, single stranded RNA not enclose by protein coat, single stranded DNA, no बच्चों डीएनए नहीं होता, डबल स्ट्रैंडेड आरएनए Enclosed by protein coat ना बच्चों, न तो आप यहाँ पे कह सकते हो प्रोटीन का कोट है और बच्चों नहीं यहाँ पे डीएसआरएनए है। तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया? फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे इसका आंसर हो गया। Next question number 64, Nostoc and Anabaena are the example of. बच्चों नोस्टोक एनाबिना जो है ये ऐसे बैक्टीरिया हुआ करते हैं जो क्या करते हैं, नाइट्रोजन का फिक्सेशन करते हैं। तो आंसर यहाँ पे क्या हो गया? नाइट्रोजन फिक्सर हो गया। ठीक है, 64 में जो बच्चों आंसर वो कौन सा हो गया? फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे हो गया 64 में। 65, which of the following statements is false? कौन सा कथन जो है यहाँ पर क्या है, गलत है। TMV has a double standard RNA molecule. TMV द्विरज्जुकीय RNA अणु रखता है। बिल्कुल बच्चों अपन कह सकते हैं यहाँ पर जो टीएमवी है वो क्या है, एक टबेको मोजेक वायरस है, एक प्लांट का वायरस हो गया। तो बच्चों प्लांट का जो वायरस है उसमें क्या होता है, आरएनए तो होता है पर बच्चों वो डीएस नहीं होता, वो एसएस होता है, मतलब सिंगल स्टैंडर्ड होता है। Most plant virus are RNA virus. The bacteriophage have a double standard DNA molecule. Animal virus can be DNA virus. तो बच्चों यहाँ पे जो रॉन्ग है वो कौन सा होगा? फर्स्ट ऑप्शन। क्यों? क्योंकि बच्चों यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, डबल स्टैंडर्ड लिखा हुआ है। तो बच्चों 65 का जो आंसर है वो कौन सा हो गया? फर्स्ट ऑप्शन हो गया। 66, select the correct statement. Herbarium is the collection of only plant specimen, बिल्कुल सही है। Museum is the collection of plant, animal and bone and insect after preservation, बिल्कुल सही है। Key is dependent on similarities and dissimilarities, okay. Zoological park is the collection of living animals as well as living plants. बच्चों प्लांट के होने से स्टेटमेंट क्या हो गया, गलत हो गया। तो आंसर कौन सा है इसका? ए, बी एंड सी। अच्छा आगे क्या है, key is the another taxonomical aid, बिल्कुल बच्चों की भी क्या है, हर्बेरियम वगैरह की तरह एक टेक्सोनॉमिकल एड है। तो यहाँ पे आप कह सकते हैं A B C E. Answer बच्चों यहाँ पे कौन सा है, सेकंड ऑप्शन जो है ये बच्चों यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट है। ओके आगे देखते हैं 67, which of the following is not true regarding viruses. निम्न में से कौन सा वायरस के संदर्भ में सही नहीं है? They can be cultured in artificial media lacking living cell, no. बच्चों बिना सेल के, मतलब नॉन लिविंग मीडियम में वायरस सर्वाइव कर ही नहीं पाएगा, because virus को सर्वाइव करने के लिए लिविंग सिस्टम चाहिए होता है। तो यहाँ पे स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया। They do not have protein synthesizing machinery of their own, बिल्कुल बच्चों इसमें खुद की जो है प्रोटीन मशीनरी नहीं होता। बच्चों प्रोटीन मशीनरी का मतलब राइबोसोम से है। They may contain RNA as the genetic material, बिल्कुल बच्चों इसमें जेनेटिक मटेरियल के रूप में क्या हो सकता है, आरएनए हो सकता है, डीएनए भी हो सकता है, दोनों में से कोई भी हो सकता है। They can be crystallised, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे स्टेटमेंट रॉन्ग पूछा है तो बच्चों रॉन्ग स्टेटमेंट यहाँ पे कौन सा हो गया, फर्स्ट ऑप्शन हो गया। तो 67 में आंसर कौन सा है, फर्स्ट ऑप्शन है। 68, Viruses can not reproduce on its own because, virus स्वयं प्रजनन नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? It has undeveloped sex organ. बच्चों रिप्रोडक्शन के लिए सेक्स ऑर्गन का होना एसेंशियल भी नहीं होता। अगर मान लो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करना है तो आप कह सकते हैं वेजिटेटिव भी हो सकता है, नॉर्मल बॉडी से भी हो सकता है, तो इसका इससे कोई मतलब नहीं हुआ। It can not reproduce at all, no. It lacks the cellular machinery to use its genetic material, बिल्कुल सही है। रिप्रोडक्शन के अंदर जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो अगली जनरेशन में जाता है, और अगली जनरेशन में जाने के लिए जो साइटोप्लाज्म है, जो बच्चों मशीनरी है, आप कह सकते हैं जो सेल की मशीनरी है, उसका होना जरूरी है। लेकिन बच्चों यहाँ पे कोई मशीनरी नहीं होती, तो अपन कह सकते हैं it lacks the cellular machinery to use its genetic material. ये अपने आनुवांशिक पदार्थ को उपयोग में लेने हेतु कोई कोशिकीय मशीनरी नहीं रखते। तो बच्चों आंसर यहाँ पे हो गया क्वेश्चन नंबर 68 में कौन सा, थर्ड ऑप्शन। आगे देखो 69, in prokaryotes chromatophore are, prokaryotes में क्रोमेटोफोर होते हैं। तो देखो बच्चों अपने बात की थी पहले, थोड़ा सा और देख लो आप, जो सेल मेम्ब्रेन है उसमें एक्सटेंशन होगा, और बच्चों इस एक्सटेंशन का नाम क्या होता है, क्रोमेटोफोर। और इस क्रोमेटोफोर के अंदर क्या होते हैं, ऐसे पिगमेंट होते हैं जिससे क्या कर सकते हैं, फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं। तो स्पेशलाइज्ड ग्रेन्यूल्स नहीं बच्चों, ग्रेन्यूल नहीं होता। Structure responsible for organising the shape of the organism, नहीं बच्चों शेप का इससे कोई मतलब नहीं है। इंक्लूजन बॉडीज नहीं, जो क्रोमेटोफोर है वो इंक्लूजन बॉडी नहीं है। इंक्लूजन बॉडी तो वो जो बच्चों स्टोर रहती है, एक बार फंक्शनल नहीं होती, वो इंक्लूजन बॉडी है। जबकि जो क्रोमेटोफोर है वो तो फंक्शनल है, वो तो फोटोसिंथेसिस करता है, वो तो फूड का फॉर्मेशन करता है। Internal membrane system that may become extensive and complex in photosynthetic bacteria, बिल्कुल अपन कह सकते हैं प्रकाश संश्लेषी जीवाणु में अत्यधिक फैला हुआ जटिल झिल्ली तंत्र होता है। देखो बच्चों यहाँ पर जो मेम्ब्रेन है उसके अंदर फैला हुआ क्या है, एक जटिल झिल्ली तंत्र है जिसमें क्या है, प्रकाश संश्लेषी वर्णक है, फोटोसिंथेटिक पिगमेंट है। 70 number question, mesosomes in a bacteria cell is plasmid, connection between two cell, plasma membrane infolded for respiration. बिल्कुल जो बच्चों सेल मेम्ब्रेन है उस सेल मेम्ब्रेन के अंदर प्लाज्मा मेम्ब्रेन की इनफोल्डिंग है जिसमें रेस्पिरेटरी एंजाइम होता है। तो बच्चों मेसोसोम का फंक्शन क्या हो गया, रेस्पिरेशन करना हो गया। Okay, next question number 71, all monerans, सभी monerans contain DNA and RNA. बिल्कुल जो बच्चों सभी मोनेरा जगत के हैं वो डीएनए भी रखते हैं और आरएनए भी रखते हैं। Demonstrate a long linear strand of DNA, नहीं बच्चों मोनेरा के अंदर प्रोकैरियोटिक सेल है और प्रोकैरियोटिक सेल में जो डीएनए वो कैसा होता है, वो बच्चों सर्कुलर होता है, वर्तुल होता है, लीनियर नहीं होता।
Are bacteria, all monerans are bacteria नहीं बच्चों, सारे जो मोनेरा है वो बैक्टीरिया नहीं होते, साइनोबैक्टीरिया भी होते हैं, मैं कहूँ माइकोप्लाज्मा भी होते हैं। तो यहाँ पे आंसर जो है वो कौन सा आ गया, फर्स्ट ऑप्शन। 71 में बच्चों आंसर कौन सा हो गया, फर्स्ट ऑप्शन जो है उसका करेक्ट आंसर है। ओके, आगे देखते हैं इसके बाद में 72, which one of the following is not a correct statement. निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? Herbarium house dried, pressed and preserved plant specimen, botanical gardens have collection of living plants for reference, a museum has a collection of living plants and animal. No, ये बच्चों गलत हो गया। म्यूजियम में कौन से होते हैं? नॉन लिविंग प्लांट ही होते हैं। Key is a taxonomical aid for identification of specimen, बिल्कुल सही है। तो देखो बच्चों यहाँ पे कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है, थर्ड स्टेटमेंट बच्चों यहाँ पे क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। 73 नंबर क्वेश्चन की बात करें, nomenclature is governed by certain universal rules, which one of the following is contrary to the rules of nomenclature. नामकरण कुछ सार्वत्रिक नियमों द्वारा प्रदर्शित होते हैं, निर्देशित होते हैं, निम्न में से कौन सा नामकरण के नियम का विरोधी है? Biological names can be written in any language. No बच्चों, बायोलॉजिकल नेम जो है वो कौन सी लैंग्वेज के अंदर होता है, आप कह सकते हो प्यारे बच्चों लैटिन लैंग्वेज के अंदर होता है। The first word in biological name represent the genus name and the second word represent epithet. कौन सा बच्चों, सेकंड यहां पर जो आप कह सकते हैं स्पीसीज को शो करता है। Okay, the names are written in Latin and are italicized. नाम लैटिन में लिखे जाते हैं और तिरछे होते हैं, बिल्कुल। When written by hand the names are to be underline. अगर बच्चों आप इसको हाथों से लिखो तो आप क्या कर सकते हैं, इसको अंडरलाइन कर सकते हैं। तो बच्चों यहाँ पे गलत स्टेटमेंट की बात पूछे तो बच्चों गलत स्टेटमेंट यहाँ पे कौन सा हो गया, फर्स्ट बच्चों यहाँ पे करेक्ट आंसर है। तो 73 में आंसर कौन सा हो गया, फर्स्ट ऑप्शन इसमें हो गया। 74 नंबर क्वेश्चन की बात करें तो 74 नंबर क्वेश्चन जो यहाँ पर है, which of the following feature can be said to be a true defining feature of living being without any exception. निम्न लक्षणों में से कौन से लक्षण के बारे में ये कहा जा सकता है कि जीवित जीवों का वास्तविक वर्णित लक्षण है? They can digest their food. नहीं बच्चों, सारे ऑर्गेनिज्म फूड को डाइजेस्ट नहीं करते, जैसे प्लांट है वो फूड को डाइजेस्ट नहीं करता, फूड बनाता है, ठीक है। और जो पैरासाइट है उसमें डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं होता, वो सीधा फूड को एब्जॉर्ब करता है। All of them can reproduce नहीं, कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म है जो रिप्रोडक्शन नहीं करते, जैसे म्यूल, खच्चर।
They can regenerate, ठीक है बच्चों, सारे के सारे ऑर्गेनिज्म में रीजनरेशन नहीं होता। They can respond to external stimuli, बिल्कुल एनसीईआरटी की लाइन है बच्चों, जो एक्सटर्नल स्टिमुलाई है, जो बाहरी उद्दीपन है, उसके अकॉर्डिंग रेस्पॉन्स करना, ठीक है, अनुक्रिया करना, ये बच्चों आप कह सकते हैं सजीवों का विभेदात्मक लक्षण हो सकता है। मे बी आप कह सकते हैं इसको कि डिफाइनिंग प्रॉपर्टी है किसकी, लिविंग्स की। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 75 की बात करें, infectious proteins are present in, संक्रमित प्रोटीन उपस्थित है। देखो बच्चों, संक्रमण करना, इन्फेक्शन करना, मेनली ये सबस्टांस जो है वो न्यूक्लिक एसिड होता है, डीएनए आरएनए होता है, लेकिन जो प्रियोन है वो बच्चों बना ही किससे है, प्रोटीन से। तो प्रियोन में अगर प्रोटीन ही है तो नो डाउट इन्फेक्शन फिर किसको करना पड़ेगा, प्रोटीन को करना पड़ेगा। तो बच्चों यहाँ पे आंसर क्या हो गया, विरोइड में तो आरएनए होता है, वायरस में डीएनए आरएनए होता है, इसमें डीएनए आरएनए है, प्रियोन जो है इसमें बच्चों सिर्फ और सिर्फ क्या है, प्रोटीन है। 76, Which of the following is not a rule of binomial nomenclature, निम्न में से कौन सा दिया गया नाम द्विनामकरण पद्धति का नियम नहीं है। Every scientific name has two word, first represent the genus while second represent specific epithet, बिल्कुल सही है। Name of the author appears after the specific epithet in an abbreviated form, बिल्कुल जो लेखक का नाम बच्चों वो लास्ट में लिखेंगे और शॉर्ट में लिखेंगे। Both the word in a biological name when handwritten are collectively underline, no. अगर बच्चों अगर आप हाथ से लिखोगे तो अंडरलाइन कलेक्टिवली नहीं करते, बल्कि उनको सेपरेट अंडरलाइन करते हैं, अलग-अलग अंडरलाइन करते हैं। Biological names are generally in Latin and written in italics. Okay, next question number 77 की बात करें, free RNA infectious agent that was smaller viruses and cause plant disease is. मुक्त आरएनए संक्रामक एजेंट जो विषाणु से छोटे हैं बच्चों, वायरस से भी छोटे हैं और प्लांट में क्या कर सकते हैं, डिजीज कर सकते हैं। तो देखो बच्चों पहले क्या क्वेश्चन था कि माइकोप्लाज्मा से स्मॉल कौन है, वायरस। अब वायरस से स्मॉल कौन हो गया, विरोइड। क्योंकि देखो बच्चों विरोइड स्मॉल क्यों है, क्योंकि विरोइड जो है उस विरोइड के अंदर तो प्रोटीन की कवरिंग ही नहीं है, तो बच्चों वो क्या हो गया, आप कह सकते हैं स्मॉल हो गया। तो प्रियोन, विरियोन, विरोइड या वायरस, आंसर बच्चों यहाँ पे कौन सा हो गया, आप कह सकते हैं विरोइड। ठीक है, मुक्त आरएनए, फ्री आरएनए है, प्रोटीन प्रोटीन कुछ नहीं है, सिर्फ आरएनए है। तो बच्चों क्या है इसका आंसर, 77 में आंसर यहाँ पे हो गया, आप कह सकते हैं थर्ड ऑप्शन। 78 नंबर क्वेश्चन जो है इसके बच्चों चलो बात कर लेते हैं। कंसीडर द गिवन स्टेटमेंट, दिए गए कथनों पर क्या करो, विचार करो।
Special bacteria which present in some of the harsh habitats like in extreme salty area produce biogas, ATS ribosome, different cell wall structure than bacteria present in hot spring and marsh area. How many statements? How many statements are related with archaebacteria? Archaebacteria जो है उससे रिलेटेड कौन सा है? तो बच्चों आर्की बैक्टीरिया जो है उसमें याद करो हेलोफिल कहाँ पे होते हैं? साल्टी एरिया में। मिथेनोजन जो है वो बायोगैस प्रोड्यूस करते हैं बच्चों, उसमें एटीएस राइबोसोम नहीं होता। हाँ, सेल वॉल जो है वो बच्चों क्या होती है? बैक्टीरिया से डिफरेंट स्ट्रक्चर की है, एनसीईआरटी की लाइन है। They present in hot spring and marsh area, बिल्कुल जो थर्मोएसिडोफिल है वो कहां पर है? हॉट स्प्रिंग में, और मिथेनोजन कहां पर होते हैं? मार्श एरिया में होते हैं। तो बच्चों यहाँ पे आंसर जो है वो हो गया कितने स्टेटमेंट रिलेटेड है, तो वन टू थ्री फोर। आंसर बच्चों यहाँ पे कौन सा हो गया? 78 में फर्स्ट आप कह सकते हैं इसका आंसर हो गया। Next question number 79, bacteria resemble, bacteria किसके समान है? नोस्टोक, स्पायरोगायरा, फ्यूगस, स्फेग्नम। ये देखो बच्चों यहाँ पर क्या है? यूकैरियोटिक सेल। नोस्टोक बच्चों क्या होता है? Prokaryotic cell. Bacteria भी क्या होता है? Prokaryotic cell. तो प्रोकैरियोटिक की प्रोकैरियोटिक से जो समानता है, जो रिजेम्बलनेस है, जो सिमिलरिटी है, उतनी बच्चों किसी के साथ भी नहीं हो सकती। तो आंसर यहाँ पे हो गया फर्स्ट आंसर। बैक्टीरिया किसके रिजेंबल है, बैक्टीरिया किसके समान है? नोस्टोक के समान है, क्योंकि दोनों क्या हो गए? प्रोकैरियोटिक हो गए। 80 number, structure and behaviour of chromosomes are used as a criteria for classification under the branch of. वर्गीकरण की किस शाखा के अंतर्गत गुणसूत्रों की संख्या, संरचना और व्यवहार को आधार बनाया जाता है? तो देखो बच्चों एनसीईआरटी की लाइन है, न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी यहाँ पे नहीं है, वो नंबर के बेसिस पर होता है। कीमो जो है वो केमिकल के बेसिस पर होता है। जो फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन है वो इवोल्यूशन के बेसिस पर होता है। साइटोटेक्सोनॉमी, ये बच्चों आप यहां पर कह सकता है कि जो कोशिका वर्गीकी है इसके अंदर हम इन्हीं लक्षणों को बच्चों क्या करते हैं, बेस मानते हैं। 81 की बात करें, लोकोमोशन इन अमीबा, जो बच्चों अमीबा है एनसीईआरटी की लाइन है प्रोटिस्टा के अंदर, उसमें लोकोमोशन किससे होता है बच्चों? फ्लैजिला से होता है, सीलिया से होता है, शुडोपोडिया से होता है या ऑल ऑफ this से होता है। तो बच्चों अमीबा जो है उसमें किससे होता है? शुडोपोडिया से होता है। ठीक है, ये बच्चों अपने सामने कंडीशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बच्चों यहां पर 82, बीजीए आर बीजीए होते हैं। तो बच्चों ब्लू ग्रीन एल्गी जो है वो कैसे होते हैं? ऑटोट्रॉपिक होते हैं और वो प्रकाश संश्लेषण कर सकते हैं, फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं। तो बच्चों कैसे हो गए? फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉप्स हो गए। 83 नंबर क्वेश्चन की बच्चों बात करें, रॉयल बॉटनिकल गार्डन क्यू, ये बच्चों इंग्लैंड के अंदर है। तो ए में बच्चों यहाँ पर क्या आ गया, ए में यहाँ पे आ गया सेकंड, ठीक है। फिर बच्चों यहाँ पर बी इंडियन बॉटनिकल गार्डन, ये कहाँ पर है, आप कह सकते हैं हावड़ा में है। नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट बच्चों कहाँ पर है, लखनऊ में है। बच्चों एनसीईआरटी की लाइन है, मेरे ख्याल से आपको डेफिनेटली याद है प्यारे बच्चों। 84 नंबर क्वेश्चन की बात करें, given figure is of filamentous blue green algae. नील हरी शैवाल नोस्टो के चित्र में दिए गए ए व बी को पहचान कर सही विकल्प का चुनाव करो। Identify the part marked as A B and C. A B को अपने को पहचानना है। देखो बच्चों, देखो बच्चों ए यहाँ पर क्या है, ए यहाँ पर आप कह सकते हैं हेटेरोसिस्ट सेल है जो लार्ज होती है। इसकी सेल वॉल बच्चों कैसी होती है, ये सेल हेटेरोसिस्ट है, इसकी सेल वॉल लार्ज होती है, गैस के लिए इम्परमेबल होती है। तो ए यहाँ पे हो गया हेटेरोसिस्ट। बी देखो बच्चों यहाँ पर क्या है, म्यूसिलेजिनस शीट है, ताकि जो साइनोबैक्टीरिया है, जो ब्लू ग्रीन एल्गी है, उसको मॉइस्ट नेचर प्रोवाइड हो सके, उसको नमी प्रदान हो जाए। तो चारों तरफ यहाँ पर कौन है, म्यूसिलेज की शीट है। 84। Next question number 85, match column first with column second and select the correct option from the quotes given below. Plant virus बच्चों, प्लांट के वायरस से कौन सा होता है, टबेको मोजेक। तो ए में बच्चों क्या आ गया, 4 आ गया। एनिमल वायरस क्या करता है, पोलियो करता है। विरोइड से बच्चों क्या होता है, विरोइड से होता है पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर, और जो पिरियन है उससे क्या होता है, मेडिकल डिजीज। तो बच्चों आंसर यहाँ पे हो गया 85 में कौन सा आंसर बच्चों, 85 में यहाँ पे आ गया फर्स्ट आंसर। 86 की बात करें, most of the archaebacteria respire, अधिकांश आद्य जीवाणु श्वसन करते हैं इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन। बच्चों आर्की बैक्टीरिया एक्सट्रीम कंडीशन में होते हैं, अत्यधिक कठोर आवास में होते हैं जहां O2 absent होता है, ठीक है। तो आप कह सकते हैं कि ये मेनली कैसे होते हैं, एवाईवी होते हैं, ये O2 की प्रेजेंस में नहीं होते, ये एनारोबिक कंडीशन में होते हैं, तो इन एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन। तो बच्चों 86 में जो आंसर है वो कौन सा हो गया, आप कह सकते हैं सेकंड ऑप्शन हो गया। Find out incorrect statement. Archaebacteria differ from other bacteria in having a different cell wall and cell membrane structure. बिल्कुल सही बात है बच्चों, सेल वॉल यहाँ पे शोडोम्यूरिन से बनती है और सेल मेम्ब्रेन जो है उसमें क्या होते हैं, ब्रांच्ड लिपिड के मॉलिक्यूल्स होते हैं। Bacteria play important role in recycling of nitrogen, phosphorus, iron, sulphur. देखो बच्चों एनसीईआरटी की लाइन है। Nostoc and Anabaena have some specialised cell heterocyst for N2 fixation, बिल्कुल सही है। Bacteria devoid of cell wall, जीवाणु में कोशिका भित्ति अनुपस्थित होती है। नहीं देखो बच्चों यहाँ पे आपको असत्य कथन का चुनाव करना है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट को फाइंड करना है। तो बच्चों आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन, बैक्टीरिया में बाकायदा सेल वॉल हुआ करती है। 88, Generally non cellulosic cell wall is present in. अब देखो बच्चों धीरे धीरे अपन आगे बढ़ रहे हैं इसके अंदर, चैप्टर के अंदर। अब हम आ गए फंजाई की तरफ। मोनेरा बच्चों आप कह सकते हैं मोनेरा के अंदर जो सेल वॉल है वो किससे बनी होती है, पेप्टिडोग्लाइकन से है, तो यहाँ पे सेलुलोज नहीं है। प्रोटिस्टा में सेलुलोज है, मोनेरा में सेल वॉल बनती है पेप्टिडोग्लाइकन से, फंजाई में किससे बनती है, काइटिन से, यहाँ सेलुलोज नहीं है, मोनेरा के अंदर नहीं है, प्रोटिस्टा में है, फंजाई में नहीं है, प्रोटिस्टा में सेलुलोज है, फंजाई में नहीं है। तो देखो बच्चों यहाँ पे नॉन सेल्यूलोजिक सेल वॉल मतलब किसके अंदर सेलुलोज नहीं पाया जाता, तो आप कह सकते हैं यहाँ पे आंसर कौन सा होगा, सेकंड ऑप्शन, एक तो मोनेरा और एक बच्चों यहाँ पे कौन सा होगा, फंजाई। ये अपने सामने कंडीशन है। 89 की बात करें, क्राइसोफाइट्स इंक्लूड, क्राइसोफाइट में सम्मिलित है डाइएटम डेस्मिड। बिल्कुल बच्चों क्राइसोफाइट में क्या होते हैं, डाइएटम और डेस्मिड्स को हम लोग क्या करते हैं, सम्मिलित करते हैं। आपने बच्चों ध्यान दिया होगा प्यारे बच्चों, जो क्राइसोफाइट्स की लाइन है वो बच्चों यहां पर है कि क्राइसोफाइट्स में किसको सम्मिलित करते हैं, डायटम्स को और डेस्मिड को। 90 की बात करें, a demonstrated that the extract of the infected plants of B could cause infection in C, A, B and C. बच्चों जो ये डेमोन्स्ट्रेशन है, ये डेमोन्स्ट्रेशन सबसे पहले किया किसने था, ये बच्चों किया था बेजेंदिक ने। और extract of the infected plants of tobacco could cause infection in healthy plant, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे आ गया बेजेंदिक, टबेको, हेल्दी प्लांट। बच्चों एनिमल यहाँ पे नहीं आएगा, है ना। तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, fourth. Next question number 91, five kingdom system, five kingdom system of classification suggested by R H Whittaker is not based on. R H Whittaker के द्वारा सुझाया गया पांच जगत वर्गीकरण जो है वो आधारित नहीं है। तो देखो बच्चों लोकोमोशन जो है उसका उस टेबल के अंदर कोई जिक्र नहीं है, मतलब जो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन है उसका बच्चों लोकोमोशन के साथ में कोई रिलेशन नहीं है, ये उस पर बेस्ड नहीं है। कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ बॉडी ऑर्गेनाइजेशन बिल्कुल सही है, मोड ऑफ न्यूट्रिशन बिल्कुल सही है। तो बच्चों आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया 91 में, आंसर बच्चों यहाँ पे हो गया first option. 92, which of the following statements are not relevant to archaebacteria. निम्न में से कौन से कथन आर्कीबैक्टीरिया से संबंधित नहीं है?
They live in some the most harsh habitat, बिल्कुल सही है। They are present in the gut of several ruminant animals, बिल्कुल सही है। They are characterized by the presence of a rigid cellulose cell wall, बच्चों सेलुलोज इसके सेल वॉल में नहीं होता, तो गलत स्टेटमेंट है। They are also referred to as blue green algae, ये नील हरी शैवाल के नाम से जाने जाते हैं। नहीं, जो नील हरी शैवाल है वो बच्चों आर्की बैक्टीरिया नहीं होता बल्कि साइनोबैक्टीरिया होता है। Which of the following statements is wrong for viroid, बच्चों विरोइड के लिए कौन से स्टेटमेंट रॉन्ग है? They cause infection, their RNA is of high molecular weight, ये बच्चों गलत हो गया। इसका आरएनए क्या होता है? लो मोलिकुलर वेट का होता है, प्रोटीन कोट इसमें नहीं होता, स्मॉलर देन वायरस है, तो आंसर यहाँ पे सेकंड ऑप्शन हो जाएगा। Which of the following is primitive relevant of animals, बच्चों एनिमल्स का जो प्रिमिटिव रिलेवेंट है वो कौन है? स्लाइम मोल्ड, यूग्लिनोइड, प्रोटोजोआ। तो प्रोटोजोआ जो अपन कह सकते हैं ये बच्चों क्या है, जो जंतु है उनके प्रिमिटिव रिलेटिव्स है। समझ रहे बात को, ये अपने सामने कंडीशन है। Next 95 number question, in lichen the algal component is called phycobiont and fungal component is called mycobiont, which are heterotrophic and autotrophic respectively. No, जो बच्चों फाइकोबायोंट है वो हेटेरोट्रोपिक नहीं होता और जो फंगल कंपोनेंट है वो ऑटोट्रोपिक नहीं होता, ठीक है। उल्टे बच्चों यहां लिख दिए तो स्टेटमेंट गलत हो गया। Viroid contain RNA of low molecular weight and protein coat, बिल्कुल सही है, सॉरी गलत हो गया बच्चों, प्रोटीन कोट यहाँ नहीं होता। A virus contains both RNA and DNA, गलत स्टेटमेंट है। वायरस आर ऑब्लिगेटरी पैरासाइट, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। Virus that infect plant have only DNA, बच्चों वायरस जो प्लांट में इन्फेक्शन करे उसमें डीएनए नहीं होता, उसमें आरएनए हुआ करता है। तो बच्चों आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया? ओनली डी, किसमें? 95 नंबर क्वेश्चन के अंदर थर्ड ऑप्शन। आगे देखो, select the correct pairs with respect of bacteria. Glycocalyx में क्या होता है बच्चों? पॉलीसेकेराइड, बिल्कुल सही है। सेल वॉल में है पॉलीसेकेराइड एमिनो एसिड। बच्चों सेल वॉल किससे बनती है बैक्टीरिया की? पेप्टिडोग्लाइकन, मतलब पेप्टाइड एंड ग्लाइकन। ग्लाइकन का मतलब क्या है? पॉलीसेकेराइड, कार्बोहाइड्रेट। पेप्टाइड का मतलब क्या है? प्रोटीन, एमिनो एसिड हो गया। बच्चों मेसोसोम क्या करता है? सेल वॉल का फॉर्मेशन। राइबोसोम कौन से होते हैं इसमें? सेवेंटी एस टाइप के बच्चों यहाँ पे राइबोसोम हुआ करते हैं, ठीक है। ये अपने सामने कंडीशन है, तो आंसर यहाँ पे हो गया all of this. 97, sleeping sickness disease is caused by, बच्चों स्लीपिंग सिकनेस डिजीज जो है वो किससे होता है? अपन कह सकते हैं ट्रिपेनोसोमा से होता है। देखो बच्चों एनसीईआरटी की लाइन दे रखी है अपने सामने ये। Question number 98, Read the following statements regarding methanogens and select the correct option. They are included in the group of archaebacteria. They are responsible for the production of biogas in gobar gas plant. They live in hot sulfur spring. बच्चों hot sulfur spring के अंदर मिथेनोजन नहीं हुआ करता, ये मार्श एरिया में होता है। They are strictly anaerobic, बिल्कुल सही है। तो बच्चों यहाँ पे सही स्टेटमेंट कौन से हो गए? 1 2 एंड 4, 1 2 एंड 4। तो 98 का जो बच्चों आंसर वो कौन सा हो गया अपने सामने, आप कह सकते हैं सेकंड ऑप्शन हो गया। Question number 99, how many are associated with eubacteria? कितने you bacteria से संबंधित है? ऑक्सीजनिक फोटोसिंथेटिक प्रोकैरियोट्स, बिल्कुल सही है बच्चों। यहाँ पे जो you bacteria मतलब साइनोबैक्टीरिया की बात चल रही है, तो साइनोबैक्टीरिया जो है आप कह सकते हैं वो फोटोसिंथेसिस करते हैं। Contain chlorophyll A, phycobilins, store food in cyanophycean starch, perform in nitrogen fixation, बिल्कुल। तो बच्चों साइनोबैक्टीरिया जो है, इस साइनोबैक्टीरिया के बारे में आप कह सकते हैं सारे स्टेटमेंट सही है। तो आंसर यहाँ पे हो गया fourth. 100 number question, two kingdom classification given by, ये बच्चों यहाँ पे किसने दिया था? लीनियस ने दिया था, कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन नंबर 101 की बच्चों बात अपन यहाँ पे करेंगे। देखिए ये बच्चों यहाँ पर है, a variety of taxonomic aids have evolved to, वर्गीकी सहायक सामग्री किसे सुसाधित करने के लिए विकसित की गई है? ब्यूटिफिकेशन एंड ऑर्नामेंटल, जो बच्चों टेक्सोनॉमिकल एड है उसका सौंदर्य से कोई संबंध नहीं है। कॉमर्शियल यूज ऑफ स्पेसिमेन नहीं बच्चों, प्रादर्शों के व्यवसाय के साथ भी इसका कोई संबंध नहीं है। जो टेक्सोनॉमिकल एड है वो टेक्सोनॉमी के अंदर काम आता है, और टेक्सोनॉमी में आप लोग क्या करते हो भाई, जो टेक्सोनॉमिकल एड है उसका इन्वॉल्वमेंट किससे है? टेक्सोनॉमी से। और बच्चों टेक्सोनॉमी के अंदर क्या होता है? Identification, naming and classification of organism होता है। तो आंसर बच्चों यहाँ पे हो गया थर्ड ऑप्शन। 101 में आंसर बच्चों यहाँ पे कौन सा है? थर्ड ऑप्शन हो गया। 102 बैक्टीरियल वायरस में क्या होते हैं? देखो बच्चों सामान्यतः बात अपन यहाँ पे करें तो बैक्टीरियल वायरस जो हुआ करते हैं उस बैक्टीरियल वायरस के अंदर होते हैं always double standard DNA, no, हाँ यूजली डबल स्टैंडर्ड डीएनए होता है किसमें? बैक्टीरियल वायरस के अंदर। Next 103, identify the characteristic feature of photosynthetic protist which lack cell wall. कोशिका भित्ति रहित प्रकाश संश्लेषी प्रोटिस्टा के प्रारूपिक लक्षण की पहचान कीजिए। देखिए अगर बच्चों आप कंडीशन यहाँ पर देखें तो प्रकाश संश्लेषी है और कोशिका भित्ति नहीं है, तो प्रोटिस्टा में सेल वॉल नहीं है और फोटोसिंथेटिक है, मतलब यूग्लिना हो गया। और जो यूग्लिना है आप कह सकते हैं majority of them are fresh water organism found in stagnant water, इनमें से अधिकांशतः स्वच्छ जलीय है और स्थिर जल में पाए जाते हैं। बिल्कुल सही बात है बच्चों, यूग्लिना कहाँ पर होता है? स्वच्छ जल में है और स्थिर जल में है। लोकोमोशन ऑर्गन बच्चों इसमें क्या होता है? एब्सेंट, रॉन्ग स्टेटमेंट, उसमें फ्लैजिला पाया जाता है। Structure resemblance to soap box नहीं, ये तो क्राइसोफाइट में है। They appear yellow, green, brown, red और blue depending on main pigment, no, ये बच्चों डायनोफ्लैजिलेट के लिए है। तो सही स्टेटमेंट यहाँ पे कौन सा हो गया? फर्स्ट ऑप्शन हो गया 104। Choose the odd one taxon with respect of rank. बच्चों रैंक के रेस्पेक्ट में कौन सा यहाँ पे अलग है? तो देखो यहाँ पे ह्यूमिनिडी है, डिप्टेरा है, म्यूसिडी है और पोएसी है। तो देखो बच्चों 104 की बात अपन यहाँ पे करें तो 104 के अंदर अगर आप कंडीशन देखें तो देखो बच्चों डिप्टेरा यहाँ पर जो आप देख रहे हो 104 की बात कर रहा हूं मैं, आंसर देखो बच्चों यहाँ पे कौन सा है? डिप्टेरा है, क्योंकि इसके अंदर ये बच्चों क्या हो गया, एक ऑर्डर हो गया, और ये सब बच्चों यहाँ पर आप कह सकते हैं फैमिली वगैरह है। 105 फंजाई शो ग्रेट डाइवर्सिटी। अब देखो आप बच्चों फंजाई में आ चुके हो। फंजाई जो है देखो बच्चों एनसीईआरटी की लाइन है, इस चैप्टर में, इस प्लांट डाइवर्सिटी फर्स्ट में हमने बच्चों काफी चीजों को कवर किया है। पहले हमने पूरा फर्स्ट चैप्टर किया जिसमें जो ऑर्गेनिजम्स है उनके जो एट्रीब्यूट्स है, जो लक्षण है उनको लिया। पहले हमने बच्चों क्या लिया था, ग्रोथ लिया था, मेटाबॉलिज्म लिया था, रिप्रोडक्शन लिया था, कॉन्शियसनेस लिया था, सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन लिया था, टेक्सोनॉमी को लिया, सिस्टमेटिक्स को लिया। ठीक है बच्चों, बहुत सारी बातें अपने यहाँ पे की। अब हम कहाँ पे आ चुके हैं, फंजाई पे आ चुके हैं, जो कि अपना इस चैप्टर के अंदर लास्ट पार्ट है। फिर जो आपका प्लांट डाइवर्सिटी सेकंड है वो फंजाई से आगे से शुरू हो जाएगा। तो देखो बच्चों फंजाई में मॉर्फोलॉजी हो चाहे हैबिटेट हो, दोनों के अंदर बच्चों क्या मिलती है अपने को, डाइवर्सिटी मिलती है। आगे देखो, wheat rust disease caused by, गेहूं में किट रोग किसके द्वारा होता है? तो देखो बच्चों अगर आप रस्ट डिजीज की बात करो तो बच्चों रस्ट डिजीज किससे होता है, पक्सीनिया ग्रेमिनिस से होता है। तो बच्चों आंसर यहाँ पे हो गया third option. Blue green algae are members of, बच्चों ब्लू ग्रीन एल्गी किसका मेंबर होता है, मोनेरा का मेंबर है, no doubt. 108 hyphae of fungi which parasite on member of Cruciferae family, मतलब मस्टर्ड is, कवक जो क्रूसीफेरी कुल के सदस्यों पर परजीवी है का कवक तंतु होता है। बच्चों क्रूसीफेरी फैमिली के अंदर जो आप कह सकते हैं जो पैरासाइट है वो बच्चों एल्बुगो है, और एल्बुगो किसमें आता है? फाइकोमाइसिटीज में आता है। और जो बच्चों फाइकोमाइसिटीज है आप कह सकते हैं उसके अंदर सिनोसाइटिक कंडीशन पाई जाती है, उसके माइसीलियम के अंदर सेप्टा नहीं होता। तो बच्चों कंडीशन कौन सी हो गई? ये आप क्या हो गया? मल्टी न्यूक्लिएटेड विदाउट सेप्टा। बच्चों ये सिनोसाइटिक है, विदाउट सेप्टा का मतलब क्या है? सिनोसाइटिक। इसमें बच्चों क्या नहीं होता? सेप्टा नहीं होता। तो बच्चों 108 का आंसर कौन सा हो गया? Fourth option. Which of the following is a sexual spore in fungi? बच्चों फंजाई में सेक्सुअल स्पोर कौन सा है? एप्लेनोस्पोर, ये बच्चों आपका वेजिटेटिव है, मतलब सॉरी एसेक्सुअल है। ऊस्पोर जो है ये बच्चों आप यहां पर कह सकते हैं सेक्सुअल स्पोर है फंजाई के अंदर। जूस्पोर ये बच्चों एसेक्सुअल हो गया। कोनिडिया क्या है? एसेक्सुअल है। तो देखो बच्चों आंसर इसका कौन सा हो गया? सेकंड ऑप्शन ऊस्पोर, जो बनता है किसमें है? फाइकोमाइसिटीज के अंदर। 110 Taxonomical aid, analytic in nature, couplet, dry specimen, how many are related with key. देखो बच्चों की से अगर आप रिलेशन की बात करें तो की से यहां पर जो रिलेशन है वो किसका है? 3 का है। टैक्सोनॉमिकल एड, एनालिटिक है, कपलेट है, बच्चों ड्राई स्पेसिमेन नहीं है। तो आंसर ये आप यहाँ पे कह सकते हैं कौन सा आ गया? 110 में आंसर बच्चों यहाँ पे आ गया फर्स्ट ऑप्शन। कौन सा आ गया बच्चों इसके अंदर? फर्स्ट ऑप्शन आ गया। ओके, इसके बाद में ट्रिपल वन की बात करें तो बच्चों प्रियोन्स कैसे होते हैं? यूनिसेलुलर, नॉन सेलुलर या मल्टी सेलुलर? बच्चों प्रियोन्स नॉन सेलुलर है, वो कोशिका से बनती नहीं है। फंजाई की सेल वॉल किससे बनती है? The cell wall of fungi is composed of cellulose, pectose या काइटिन। तो बच्चों सेल वॉल ऑफ फंजाई किससे बनती है? काइटिन से बनती है। फिर देखो बच्चों ये एक क्वेश्चन है, ये एक क्वेश्चन फंजाई का नहीं है, ये बच्चों चार क्वेश्चन फंजाई के हैं, एक साथ चार क्वेश्चन है। Choose odd one with respect in basidiomycetes. Basidiomycetes may grow on wood. Basidiomycetes जो है वो कास्ट पर वृद्धि कर सकती है, बिल्कुल सही बात है। Saprophytic basidiomycetes are osmotrophs in nutrition, बिल्कुल ये बच्चों ओस्मोट्रोपस होते हैं, अपन जानते हैं। Basidiomycetes are most advance in sexual reproduction, no. बच्चों याद रखना बेसिडियोमाइसिटीज जो है आप कह सकते हैं एक टाइप का डेवलप्ड फंजाई होता है, और फंजाई में होता है रिट्रोग्रेसिव इवोल्यूशन, मतलब जितना फंजाई एडवांस होगा ना बच्चों उतना ही उसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या होगा, पुअर होगा, प्रिमिटिव होगा, ठीक है। तो ये एडवांस फंजाई है, इसमें एडवांस सेक्सुअल स्टेज नहीं होती है, पुअर होती है, प्रिमिटिव होती है। Karyogamy take place in commonly in basidium, बिल्कुल सही है। तो आंसर बच्चों यहाँ पे हो गया थर्ड ऑप्शन।
Ascomycetes and Basidiomycetes have differ from each other in. Ascomycetes और बेसिडियोमाइसिटीज एक दूसरे से भिन्न हो सकती है न्यूट्रिशन के अंदर, माइसीलियम के अंदर, फ्रेगमेंटेशन में या कोनिडिया में। देखो बच्चों न्यूट्रिशन जो है आप कह सकते हैं इनमें सेम सेम सा हो सकता है, माइसीलियम एक जैसा है, फ्रेगमेंटेशन जो है वो आप कह सकते हैं बच्चों इसके अंदर पॉसिबल है। लेकिन देखो बच्चों कोनिडिया जो है, कोनिडिया का फॉर्मेशन होना ये बच्चों आप कह सकते हो ओनली एंड ओनली किसमें होता है, एस्कोमाइसिटीज में। बेसिडियोमाइसिटीज के अंदर याद रखना बच्चों एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता ही नहीं है, बल्कि वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है। ठीक है, तो आंसर यहाँ पे जाएगा fourth. 115, mesosome of prokaryotes are analogous to. तो देखो बच्चों माइटोकॉन्ड्रिया जो है उसके एनालोगस हो गया। मेसोसोम का फंक्शन क्या है, रेस्पिरेशन करना, और माइटोकॉन्ड्रिया भी क्या करता है, रेस्पिरेशन करता है। In bacteria respiratory enzyme is found in. तो देखो बच्चों बैक्टीरिया में कहाँ होते हैं रेस्पिरेटरी एंजाइम, मेसोसोम में होते हैं। In Whittaker classification the unicellular organisms having various all organelle constitute. बच्चों जो आप कह सकते हैं विटेकर का क्लासिफिकेशन है उसमें यूनिसेलुलर एक तो मोनेरा में है, एक प्रोटिस्टा में है, लेकिन ये बोल रहा है कि जिसमें ऑर्गेनल जो है वो प्रेजेंट है, ठीक है, तो मतलब यूकैरियोटिक की बात कर रहा है तो यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक कौन सा हो गया, प्रोटिस्टा में आ गया। तो आंसर बच्चों यहाँ पे सेकंड ऑप्शन है। 118, nitrogen fixing in legume root take place by bacteria. बच्चों लेग्यूम प्लांट में क्या होता है, राइजोबियम बैक्टीरिया, आंसर यहाँ पे हो गया rhizobium. Which of the following has infectious spore like stage life cycle. बच्चों लाइफ साइकिल में स्पोर बनते हैं, स्पोर किसके अंदर बनते हैं, पैरामीशियम, यूग्लिना, अमीबा और प्लाज्मोडियम। स्पोर का बनना ये बच्चों आप कह सकते हैं लाइफ साइकिल के अंदर, ये बच्चों कौन बनाता है, ये बच्चों बनाता है आपको प्लाज्मोडियम। समझ रहे बात को। इसके बाद question number 120, which of the following organisms has cilia. बच्चों सीलिया किसमें होता है, अमीबा के अंदर स्यूडोपोडिया होता है। पैरामीशियम जो है बच्चों इसके अंदर क्या होता है, सीलिया होता है। तो आंसर बच्चों यहाँ पे हो गया सेकंड ऑप्शन। तो बच्चों इस तरीके से हमने सॉल्यूशन किया है प्लांट डाइवर्सिटी के फर्स्ट पोर्शन का। उम्मीद है आपने पेपर अच्छे से किया होगा। Thank you.